रचना। तो उसमें जो पहला लाइन बाबा जी ने लिखा है, Parmanu Sanrachna को पहचानने की कामना मानव में सुदूर विगत से ही पाई जाती है। तो जिज्ञासा रूप में देखें तो मनुष्य ने बहुत आ, कोशिश किया कि जो हर वस्तु जो हमारे को स्थूल आँखों से दिखती है तो वो स्थूल आँखों से एक ऑब्जेक्ट के रूप में दिखता है। जैसे ये पेन की ही बात करें तो ये पेन एक अपने आप में एक दिखता है कि पूरा एक ठोस है, लेकिन ये कल्पना में आता ही है कि ये एक एक सिंगल ठोस है या ये बहुत सारे छोटे छोटे ठोस चीजों से मिलके बना हुआ है। तो इस तरीके से लोगों के कल्पना में आने से ही लोगों ने इसको जो है, देखिए ये एक महत्वपूर्ण बात है कि हम इसको फिजिकली जो है कुछ एक लिमिट तक ही तोड़ सकते हैं, उसके बाद जो है हमारे क्षमता या हमारे पास ऐसे औजार नहीं हैं जिससे हम इसको और भी तोड़ सकें। तो इससे यही हुआ कि लेकिन काल्पनिक रूप में, कल्पना में तो इसको तोड़ा जा ही सकता है, हम कल्पना में इसको और भाग विभाग कर ही सकते हैं। तो ये ऐसी कल्पना लोगों ने दोहराई। इसी आधार पर बाबा जी ने जो लिखा है कि मानव विघटन विधि से मूल वस्तु तक पहुँचने के लिए सोच विचार प्रयोग किया। तो विघटन विधि से मानव ने सोचा भी, उस पर विचार भी किया और प्रयोग भी किया, और उस प्रयोग के आधार पे जो है मनुष्य ने काफी निष्कर्ष निकाले। तो step by step, step by step जो है अपने निष्कर्षों को वो मॉडिफाई करता गया कि जो पुराने निष्कर्ष थे वो उसको कुछ दिनों बाद जो है मतलब किसी दूसरे एक प्रयोग के आधार पर वो निष्कर्ष सही नहीं बैठ रहे थे, तो उन्होंने फिर से नया प्रयोग किया और फिर से नया निष्कर्ष निकाला। और इन सब के मूल में था ही कि ये हम इस जो है साइंस या हर मानव जो है इसके मूल वस्तु तक पहुँचना चाहता था। इस अर्थ में मनुष्य की जो है वो प्रयास जारी रहा। इसीलिए जो बाबा जी ने लिखा है, मानव विघटन विधि से मूल वस्तु तक पहुँचने के लिए सोच विचार प्रयोग किया, विघटन के अंत में कोई निश्चित मूल वस्तु की अपेक्षा भी बनी रही। अपेक्षा बनी रहने का मतलब है कि इसको कल्पना में आता है कि हम इसको भाग विभाग करते जाएँगे तो ऐसा नहीं होगा कि गणित के रूप में तो ऐसा लगता है कि भाग विभाग करते जाएँगे, करते जाएँगे, करते जाएँगे, करते जाएँगे, तो एक ऐसा समय आएगा जहाँ पर ये कुछ भी नहीं होगा। ऐसा नहीं है, कोई एक चीज ऐसी जगह जाके बचेगी जहाँ पर इसको और भाग विभाग नहीं किया जा सकता। सो उक्त मानसिकता के साथ प्रयोग करता हुआ मानव इस निष्कर्ष पे पहुँचा कि किसी भी वस्तु को विघटित करते रहेंगे तो कोई ऐसी स्थिति में पहुँचेंगे जहाँ विघटित इकाइयाँ स्वचालित रूप में कार्य करता हुआ समझ में आता है। ऐसे कार्यरत इकाई को हम परमाणु कहते हैं। तो ये जो बाबा जी ने कहा कि कि जो उस मानस, उक्त मानसिकता मतलब इसको विघटन विधि से इसमें जो भी हमने अपनी कल्पनाशीलता लगाई और उस कल्पनाशीलता के लिए हमने जो भी प्रयोग किया और उस प्रयोग से हम जो है जहाँ तक पहुँच पाए तो उसमें जो है ये कह रहे हैं कि जो वो एक जगह हम पहुँच गए जहाँ पर उसको और फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता, उसको और छोटे भागों में नहीं बांटा जा सकता। ऐसी इस इकाई को जो साइंस ने नाम दिया परमाणु या परंपरा में जो ये नाम रहा परमाणु और एटम के रूप में इसको नाम दिया गया। अब यह सब कैसे कार्यरत है इसको समझने की इच्छा भी मानव में बनी रही। तो एक तो बात महत्वपूर्ण है कि परमाणु के बारे में लोगों को अनुमान तो हो गया कि किसी भी वस्तु का भाग विभाग करते जाएँगे तो एक छोटी, जो सबसे छोटी इकाई बचेगी जिसको और भी भाग विभाग नहीं किया सकता है, उसका नाम परमाणु या एटम रखा गया। अब बात आती है कि परमाणु अपने आप में क्या है। हमने इसको विघटित करके, पेन को विघटित करके परमाणु तक पहुँच गए, लेकिन परमाणु अपने आप में क्या है और उसकी संरचना क्या है और उसके अंदर की व्यवस्था कैसी है, उसके अंदर जो है कार्य कैसे कर रहे हैं सब चीजें, इसको समझने की आशा मनुष्य में रही ही। तो उसके आगे जो बाबा जी लिखते हैं, परमाणु के मध्य में एक या अधिक अंश और उसके सभी ओर परिवेशों में घूमता हुआ एक या अधिक अंश होने की व्यवस्था है। अब बहुत मजेदार बात है, पहले थोड़ा अंश को समझ लेते हैं। बाबा जी ने यहाँ अंश की बात की है, तो अंश की परिभाषा जो बाबा जी ने दी है, प्रत्येक छोटे से छोटे या बड़े से बड़े इकाई के गठन में पाए जाने वाले समस्त समान रूप गुण स्वभाव वाले इकाइयाँ अंश कहलाती हैं। परमाणु के गठन में पाए जाने वाले समस्त कण परमाणु अंश कहलाते हैं। तो अंश का जो है बाबा जी ने एक जनरल डेफिनेशन दिया है कि प्रत्येक छोटे से छोटे और बड़े से बड़े इकाई के गठन में पाए जाने वाले समस्त समान रूप गुण स्वभाव वाले इकाइयाँ। तो किसी भी एक चीज को देखेंगे, जैसे घर का देखेंगे तो घर की जो एक सबसे ज्यादा बिल्डिंग ब्लॉक से एक ईंट है, तो वो घर जो है कई ईंटों से मिलकर बना हुआ है और हर एक ईंट को जनरली हम लोग देखें तो सब वो रूप गुण स्वभाव सेम होते हैं। इसी आधार पर बाबा जी ने परमाणु अंश की बात की कि किसी भी परमाणु को देखें तो उस परमाणु के गठन में जो समान रूप गुण स्वभाव वाले जो एक इकाई पाई जाती है उसको नाम दिया अंश। यहाँ पर थोड़ा सा मैं कहूँगा कि साइंस जो है इससे डिफर करता है कि बाबा जी ने इन सारे परमाणु अंशों को समान कहा है कि ऐसा समझे कि परमाणु में जो परमाणु की संरचना को लेके बाबा जी कह रहे हैं कि परमाणु की संरचना को समझने जाएँ तो उसके नाभिक में कुछ अंश होते हैं और उस नाभिक के चारों तरफ़ कक्षा में घूमते हुए कुछ अंश होते हैं। और ये दोनों अंश जो हैं, उनका रूप, गुण, स्वभाव सब समान होता है। लेकिन साइंस ऐसा नहीं मानता। साइंस जो है, उसके अनुसार जो साइंस स्ट्रक्चर के रूप में तो ऐसा ही कहता है कि नाभिक में यहाँ पर भी कुछ पार्टिकल्स हैं और उसके चारों तरफ़ भी कुछ पार्टिकल्स जो हैं, वो घूम रहे होते हैं। तो वहाँ पर साइंस ये मानता है कि जो नाभिक में जो पार्टिकल्स हैं, उसमें दो तरीके के पार्टिकल्स हैं। दो अलग रूप का तो बात नहीं कहेंगे, लेकिन दो अलग गुण और स्वभाव के पार्टिकल्स हैं। एक को नाम उन्होंने इलेक्ट्रॉन, एक को नाम उन्होंने प्रोटॉन दिया हुआ है, दूसरे को नाम न्यूट्रॉन दिया हुआ है। और उसके चारों तरफ़ जो ऑर्बिट में जो अंश घूमते हैं, उसको उन्होंने इलेक्ट्रॉन नाम दिया हुआ है। तो साइंस के अनुसार परमाणु में तीन अलग तरीके के पार्टिकल्स हैं। एक है इलेक्ट्रॉन, दूसरा है प्रोटॉन और तीसरा है न्यूट्रॉन। अब बात यह आती है कि बाबा जी का निष्कर्ष और साइंस का निष्कर्ष क्यों अलग है? तो निश्चय ही बाबा जी ने जो अंश को पहचाना है, उसमें कोई प्रयोग विधि में बाबा जी नहीं गए। जैसे साइंस ने बहुत जो प्रयोग किए, रदरफोर्ड ने प्रयोग किया, फिर और भी बहुत लोगों ने प्रयोग किया और उस प्रयोग के आधार पे अपनी कल्पनाशीलता के साथ उसको समझने के लिए ऐसा उन्होंने कुछ प्रॉपर्टीज़ चूज़ किए लाइक मास चार्ज और इस आधार पर उन्होंने जो है, जो वो पार्टिकल्स है, उनके गुण स्वभाव को अलग अलग देखा। बाबा जी की बात करें तो बाबा जी ने जो है, जो अनुभव विधि है, उस अनुभव विधि में बाबा जी ने जो है, जो अध्ययन किया है, इस आधार पर तो ऐसा लगता ही है कि जो बाबा जी की अनुभव विधि थी, उसमें जो है उन्होंने हर एक इकाई को जो है पहचाना ठीक ठीक पहचाना। और इस आधार पर जो है बाबा जी ये कह रहे हैं कि परमाणु में जितने भी परमाणु अंश हैं, उनका वो सारे अंश समान है। बस अंतर इतना ही है कि वो अंश जो है वो यदि नाभिक में रहते हैं तो उनका आचरण अलग तरीके से व्यक्त होता है, और यदि वो परिवेश में घूमते हैं तो उनका आचरण अलग तरीके से व्यक्त होता है। वो मूल रूप में समान है, लेकिन जो वो जहाँ पर कार्य कर रहे हैं उस कार्य करने के आधार पर उनका आचरण अलग दिखता है। यहाँ तक तो बात जो है साइंस वालों को भी एक्सेप्ट हो जाएगी, जैसे मुझे भी लॉजिकली एक्सेप्ट हो जाता है कि ऐसा ठीक है, हो सकता है कि ये इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है तो वो अलग-अलग कक्षा में या नाभिक में रहने के आधार पे उनका आचरण अलग-अलग दिख सकता है। लेकिन यदि हम ऐसा सोचें कि सबसे छोटा जो परमाणु है हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन में दो अंश हैं, एक नाभिक में है और एक उसके चारों तरफ काटता हुआ एक दूसरा अंश है, दो अंश है। और यदि उन हाइड्रोजन परमाणु को हम यदि उनके दोनों अंश को अलग कर दें, मतलब वो दोनों अंशों को उस परमाणु की व्यवस्था से अलग करके दो अलग-अलग अंशों के रूप में हम भाग कर दें, और उन दोनों अंशों को यदि हम समान परिवेश में रखें, समान परिवेश में रखने का मतलब let us से कि सेम तरीके के इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में रखें। अब ये एक परमाणु नहीं है, दो अलग-अलग पार्टिकल्स हैं या दो अलग-अलग अंश हैं। तो यदि ये दोनों अंश जो हैं इनका रूप गुण स्वभाव समान है, तो ये समान परिवेश में इनका आचरण भी समान रूप से व्यक्त होना चाहिए। लेकिन साइंस ने जो प्रयोग किया उसमें ऐसा ऑब्जर्व नहीं हो रहा, ऐसा देखने को नहीं मिल रहा कि ये जो दोनों अंश जो हैं वो समान परिवेश में एक जैसा आचरण नहीं कर रहे। तो ये जो आधार है साइंस का कि ये जो अंश हैं, ये जो पार्टिकल्स हैं एटम के अंदर, वो समान तरीके के नहीं हैं, तो ऐसा मुझे भी कई बार ऐसा लगता है कि बात तो ठीक है, जब तक हम परमाणु के रूप में अंशों के संयुक्त आचरण की बात करें वहाँ पर यह ठीक लगता है कि जो अंश नाभिक में है और जो अंश परिवेश में है वो अपना अलग-अलग आचरण प्रस्तुत करेंगे। लेकिन यदि हम उस परमाणु में से पार्टिकल्स को निकाल करके उसका अध्ययन करें तो वो एक ही समान आचरण करना चाहिए यदि सारे अंश समान हैं तो, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिलता। तो ये चीज जो है मेरे को भी अभी बहुत अच्छे से ये साइंस का जो है समझ में नहीं आया है कि इसको कैसे कहा जाए कि ये कहाँ गलत है या क्या इसने जो सोचा है उस ये प्रयोग में क्या गड़बड़ी है। हालाँकि देखिए, मैं भी बाबा जी की बात को ही मानता हूँ क्योंकि आस्था बाबा जी में ही है। तो इस आधार पर मेरा भी यही मानना है कि अंश जो है वो सारे अंश समान होते हैं, लेकिन जो विज्ञान विधा के लोग हैं जिन्होंने बहुत सारा समय लगाया है और प्रयोग किया है और अपना निष्कर्ष निकाला है, उसको भी मैं पूरी तरीके से डिनाई नहीं कर पाता कि भाई वो जो उनका प्रयोग है, उस प्रयोग के आधार पर जो निष्कर्ष है, उस निष्कर्ष में कहाँ गड़बड़ी है, वो आगे जो है सोचने के मुद्दे बनेंगे। तो अब एक बात यहाँ आ गई कि जो है फिर से हम लोग एक समराइज कर लें कि किसी भी वस्तु को हम भाग विभाग करते जाएँ तो जो एक अंतिम जगह पे पहुँचते हैं जहाँ पर उसको और भाग विभाग नहीं किया जा सकता, ऐसे इकाई को हमने परमाणु नाम दिया। उस परमाणु को जब समझने की कोशिश करें तो उस परमाणु में बहुत तरीके के अंश दिखते हैं। वो परमाणु अपने आप में कुछ ठोस सॉलिड जैसा नहीं दिखता, उसके अंदर कुछ अंश दिखते हैं और बाकी खाली जगह दिखता है। ऐसे अंशों को हम परमाणु अंश कहते हैं और ऐसे परमाणु अंश जो है कुछ नाभिक में रहते हैं और कुछ उसके चारों तरफ चक्कर काटते हैं। आगे इस बात में बाबा जी लिखते हैं, मध्य या परिवेश में अंश की संख्या बढ़ती जाए या मानव कल्पना में आ ही जाती है। इस संदर्भ में दो मुख्य प्रश्न ध्यान में आए। परमाणु अंश परस्परता में पहचान कैसे बना पाए, पहचानने के उपरांत वे व्यवस्था में क्यों हो गए। बहुत ही सुंदर बात ये कह रहे हैं कि जो दो परमाणु अंश है वो दोनों परमाणु अंश ने जो है एक दूसरे को कैसे पहचाना और वो पहचानने के उपरांत जो है वो एक व्यवस्था में क्यों हो गए। व्यवस्था का मतलब है दो परमाणु अंश मिल करके एक अणु बना, इस और एक परमाणु बना रहे हैं। और भी दो, चार, पांच, दस तरीके जो है अंश मिलकर के भी परमाणु बनाते हैं। अलग अलग परमाणु अंशों के आधार पर जो है परमाणु का जो है भाग विभाग किया जाता है। तो जो बाबा जी का प्रश्न है कि ये परमाणु अंश जो है ये किस आधार पर एक दूसरे को पहचाने, और दूसरा पहचानने के बाद जो है ये व्यवस्था में क्यों हो गए। बाबा जी ने इसका बहुत ही सुंदर जो एक्सप्लेनेशन दिया है। इस सोच को आगे बढ़ाने पे समझ में आया कि सहअस्तित्व इसका प्रधान कारण है, क्योंकि व्यापक वस्तु ऊर्जा में ही संपूर्ण एक एक वस्तु डूबी भीगी गिरी है। बहुत सुंदर जो बाबा जी ने कहा कि इसका आधार क्या है, जो पहचानने का आधार है वो सहअस्तित्व ही इसका आधार है, सहअस्तित्व ही इसका कारण है। तो ये सहअस्तित्व जो कह रहे हैं कि पूरी, पूरा अस्तित्व ही सहअस्तित्व के रूप में है, तो यहाँ साथ साथ रहने का और साथ में एक संयुक्त आचरण प्रकट करने का व्यवस्था प्रकृति में पहले से ही बना हुआ है। ये सहअस्तित्व ही जो है वो मूल नियम है जो इन अंशों को एक दूसरे से पहचान करा पा रहा है। बिल्कुल ठीक जो है, अभी एक प्रश्न जो है बलराज सिंह मलिक जी का आया है कि बाबा जी के अनुसार अंश व्यवस्था का आधार नहीं है, परमाणु ही व्यवस्था का आधार है, तो क्या यह कहना ठीक है कि व्यवस्था का आधार ही नहीं तो उसका आचरण निश्चित कैसे हो सकता है? बिल्कुल बात सही है कि जो बाबा जी ने कहा कि निश्चित आचरण एक व्यवस्था में ही दिखता है, और इस आधार पर देखें तो हर एक परमाणु एक निश्चित आचरण करता हुआ दिखता है और परमाणु अंश का आचरण जो है वो निश्चित नहीं होता। लेकिन जो साइंस के अनुसार जो है, जब वो परमाणु के जो परिवेशीय अंशों को जब भी बाहर निकाल कर देखते हैं, वो एक निश्चित आचरण को ही व्यक्त करते हैं, जिसको वो इलेक्ट्रॉन कह रहे हैं। जितनी बार वो इलेक्ट्रॉन को एक ही तरीके के वातावरण में, एक ही तरीके के परिवेश में रख करके उनके साथ जो प्रयोग करते हैं, वो एक निश्चित आचरण ही दिखाता है। निश्चित आचरण का मतलब है उस पे कुछ बल लगाने पे वो जो भी उस तरीके का उसका प्रभाव दिखता है, वो हर बार समान रूप में ही दिखता है। इस आधार पे साइंस जो है वो उस आचरण की बात कर रहा है। यदि ऐसा होता कि जो वो परमाणु से जो बाहरी जो परिवेशीय अंश इलेक्ट्रॉन को निकालते, एक बार अलग तरीके का आचरण करता, दूसरी बार अलग तरीके का आचरण करता, तो हम ये कह सकते थे कि उनका आचरण निश्चित नहीं है। लेकिन साइंस के प्रयोग को यदि ठीक से आप पढ़ें तो जब भी वो उस परिवेशीय अंश को या नाभिक में जो अंश है उसमें से बाहर निकाल करके उसको सिर्फ स्टडी करने की कोशिश करते हैं, तो वो हर बार एक ही जैसा प्रभाव दिखाता है, उसका भी आचरण निश्चित जैसा दिखता है। तो ये भी एक जो है शोध का मुद्दा है, मैं भी इस पे कर रहा हूँ और मुझे लगता है कि हम सब लोगों को मिलके करना चाहिए, क्योंकि साइंस में भी जो एक प्रयोग हुआ है, एक व्यक्ति के प्रयोग को लोगों को सही नहीं, लोगों ने सही नहीं माना है। इसमें कई लाखों करोड़ लोगों ने जो है इस प्रयोग को करके देखा और सभी ने समान रिजल्ट पाया है। इस आधार पर वो परमाणु अंश के भी आचरण को निश्चित ही कह रहे हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन का आचरण भी निश्चित है, मतलब इलेक्ट्रॉन का जो बिहेवियर है वो भी निश्चित जैसा ही दिखता है। उसी आधार पर प्रोटॉन का भी, उसी आधार पर न्यूट्रॉन का भी दिखता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
तो बाबा जी जो है, जो ये मतलब पहचानने का जो आधार कर रहे हैं, वो आधार कह रहे हैं कि सहअस्तित्व ही मूल आधार है इस पहचानने का, क्योंकि व्यापक वस्तु ऊर्जा में ही संपूर्ण एक एक वस्तु डूबी भीगी घिरी है। तो ये जो बाबा जी कह रहे हैं कि एक वस्तु जो है, एक महत्वपूर्ण बात मैं कहूँ कि साइंस जो है इस व्यापक वस्तु को नहीं पहचान पाया है। व्यापक भी स्वयं में एक वस्तु है, इसकी पहचान साइंस को नहीं हो पाई है। और ये व्यापक वस्तु जो है, इस व्यापक वस्तु ऊर्जा में, इसको व्यापक को इन्होंने ऊर्जा कहा है, इसको साम्य ऊर्जा नाम कहा है कि ये व्यापक जो है वस्तु यही साम्य ऊर्जा है और इसी ऊर्जा में ही हर एक वस्तु डूबी भीगी घिरी है। उसमें बाबा जी ने ये तीन शब्द प्रयोग किए हैं, डूबी, भीगी और घिरी। उसमें मैं फोकस करता हूँ भीगी को। भीगी का मतलब जो है पारगाम्यता है। पारगाम्यता का जो है, जो बोलते हैं कि बाबा जी की व्यापक वस्तु ही हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी इकाई में पारगामी है। इस पारगाम्यता के आधार पे ही हर एक इकाई को साम्य ऊर्जा समान रूप से प्राप्त है। इस सामान्य ऊर्जा को ही उन्होंने जो है कहा कि इस ऊर्जा के कारण ही जो बल संपन्नता का जो है प्रकटन है और यही बल संपन्नता जो है वो क्रियाशीलता के रूप में व्यक्त होती है। तो ये जो बाबा जी कह रहे हैं कि हर एक परमाणु अंश जो है उसमें वो व्यापक वस्तु में डूबे भीगे घिरे रहने के कारण जो है उसमें एक प्रवृत्ति है, एक प्रवृत्ति है व्यवस्था की ओर। वो उस व्यवस्था को ही बाबा जी सहअस्तित्व कह रहे हैं। तो मूल नियम के रूप में जो बाबा जी कह रहे हैं कि सहअस्तित्व ही मूल नियम है, हर एक इकाई जो है अपने इस साम्य ऊर्जा में डूबे भीगे रहने के कारण जो है वो व्यवस्थित होने के लिए ओर अग्रसर है। इस व्यवस्थित होने की ओर जो उनका अग्रसर रहना है, इसी को ही बाबा जी सहअस्तित्व कह रहे हैं। इस प्रकार सूक्ष्म से सूक्ष्म बड़ी से बड़ी इकाई का व्यापक वस्तु में संपृक्त रहने के आधार पर ऊर्जा संपन्नता रहना स्पष्ट हुआ। ऊर्जा संपन्नता ही बल संपन्नता एवं चुंबकीय बल संपन्नता होना समझ में आता है। अब ये एक महत्वपूर्ण बात है कि व्यापक में संपृक्त रहने के आधार पर जो है हर एक अंश ऊर्जा संपन्न है। साइंस जो है अभी इस जगह पे नहीं पहुँच पाया। साइंस जो है वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की मूल ऊर्जा का पहचान नहीं कर पाया है कि इलेक्ट्रॉन जो है और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को ऊर्जा कहाँ से मिल रही है, इसकी पहचान उसमें नहीं हो पाई है।
क्योंकि बाबा जी जो कह रहे हैं कि इस मूल ऊर्जा के पहचान के कारण ही, इस मूल ऊर्जा के कारण ही जो है हर एक अंश में बल संपन्नता एवं चुंबकीय बल संपन्नता है। इस बल संपन्नता वश ही सूक्ष्म परमाणु अंश में परस्परता को पहचानने और व्यवस्था में भागीदारी करने की प्रवृत्ति है। बहुत महत्वपूर्ण बात बोल रहे हैं कि साम्य ऊर्जा में डूब, डूबे भीगे घिरे रहने के कारण ही हर एक परमाणु अंश एक दूसरे को पहचान पा रहा है। और इस पहचानने के आधार पे ही वो जो है दो अंश एक दूसरे से पहचान करके परमाणु बना रहे हैं। साइंस जो है अभी इस बात को यहाँ तक नहीं पहुँच पाया है कि ऐसी कोई एक साम्य ऊर्जा है जो हर एक इकाई में पारगामी है। उस पारगामिता के कारण हर एक जो छोटी से छोटे परमाणु अंश हैं वो ऊर्जित हैं और उस ऊर्जित रहने के आधार पर एक दूसरे को पहचान रहे हैं। साइंस भी इस परमाणु के संरचना को पहचानने के आधार पर वो भी ये जो है पहचानने को कर रहा है कि ये इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है ये कैसे एक दूसरे को पहचानते हैं। तो साइंस ये साम्य ऊर्जा को नहीं पहचान पाया, इस आधार पर वो एक दूसरे को पहचानने की बात नहीं करता है। साइंस जो है उसने कुछ तरीके के जो है बल की बात की है। बाबा जी भी बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण बल और एक तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, इस तरीके की बात साइंस भी कर रहा है। और साइंस जो है वो बल को, बल के आधार पर जो है नाभिक में जो प्रोटॉन है उस वो प्रोटॉन जो है वो परिवेशीय इलेक्ट्रॉन पे एक फोर्स लगाता है, बल लगाता है। उस बल के आधार पर ये परिवेशीय अंश जो है अपनी कक्षा में बने रहते हैं। और बहुत इंटरेस्टिंग मैं ये कहूँ तो साइंस ने उस बल के गणितात्मक भाग को ज्यादा पकड़ा। बाबा जी ने गणितात्मक भाग पे ज्यादा जोर नहीं दिया, बाबा जी ने कारणात्मक भाषा पे ज्यादा ध्यान दिया। तो कारणात्मक भाषा में बाबा जी ने उसको मूल रूप को सहअस्तित्व के रूप में पहचाना कि ये संपूर्ण अस्तित्व सहअस्तित्व होने के आधार पे ही एक दूसरे को पहचानना, निर्वाह करना हो रहा है। लेकिन साइंस जो है, साइंस में सहअस्तित्व की कोई कल्पना नहीं है।
वो पूरी तरीके से गणितीय भाषा का ही प्रयोग करता है इस पहचानने निर्वाह करने को समझने के लिए। उस गणितीय भाषा में बहुत हद तक जो है वो सफल भी हुआ है और वो इस आधार पे इतना निश्चय करके बता भी पा रहा है कि जो नाभिक है, नाभिक से कितनी दूरी पे परिवेशीय अंश चक्कर काट रहे हैं और ऐसे परिवेश एक नहीं बहुत सारे हैं, उन सारे परिवेशीय अंशों की निश्चित दूरी को वो गणित के आधार पे वो मेजर भी कर पा रहा है। और एक यहाँ एक बात और मैं कहना चाहूँगा कि <clears throat> science में एक और भी तरीके का कंसेप्ट है कि जैसे दो परमाणु अंश एक दूसरे को कैसे पहचानते हैं, जैसे नाभिक में अंश हुए और जो परिवेश में अंश हैं, साइंस की भाषा में जो प्रोटॉन है और इलेक्ट्रॉन है वो एक दूसरे को कैसे पहचानते हैं, इसके लिए साइंस ने और भी तरीके के पार्टिकल्स की कल्पना की है। उसमें से जो है ग्रेविटॉन, बोसॉन, फोटॉन, ग्लूऑन, ये सारे पार्टिकल्स की जो उन्होंने कल्पना की है कि ये जो पार्टिकल्स हैं, ये पार्टिकल्स का एक्सचेंज होते रहता है इन जो अंशों के बीच या फंडामेंटल पार्टिकल्स के बीच, जो इस तरीके के अति सूक्ष्म पार्टिकल्स का एक्सचेंज होते रहता है, इस आधार पे वो एक दूसरे पे बल लगा रहे होते हैं। बाबा जी ने ऐसा नहीं कहा, बाबा जी ने कहा है कि ये बल लगाने का आधार जो है वो साम्य ऊर्जा में डूबा भीगा घिरा रहना ही है। एक और महत्वपूर्ण बात मैं कहना चाहूँगा कि बाबा जी ने अंश के बाद की बात नहीं की है, लेकिन चूँकि जो है साइंस जो है विघटन विधि से परमाणु तक पहुँचा और फर्दर विघटन विधि से परमाणु को डिवाइड करके वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तक पहुँचा, तो ये जो उसकी विधि है वो यहीं तक नहीं रुकती, क्योंकि आपने जो अपनी कल्पनाशीलता लगा के किसी चीज को तोड़ के तोड़ के आप वहाँ तक पहुँचे हैं, तो अब और आगे की कल्पना दौड़, दौड़ती ही है। क्या ये इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है, जिस जिस सबको बाबा जी एक अंश कह रहे हैं, क्या ये अंश, ये पार्टिकल अपने आप में ठोस है या ये भी इससे सूक्ष्म पार्टिकल से मिलके बना हुआ है? जैसा भाई हमने देखा कि भाई एक वस्तु का सबसे सूक्ष्म जो है वो परमाणु को हमने कहा, परमाणु से भी सूक्ष्म परमाणु अंश कहा, तो साइंस का जो ये विघटन विधि है उससे उसके दिमाग में नेचुरली ये क्वेश्चन आता है कि ये परमाणु अंश जो है क्या ये भी किसी और अति सूक्ष्म पार्टिकल से मिलके बना हुआ है। ऐसी कल्पना साइंस में आई भी और लोगों ने इसके लिए भी प्रयोग किया और उस आधार पर और भी पार्टिकल्स की कल्पना की है जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से भी सूक्ष्म है। ऐसे पार्टिकल्स को उन्होंने पूरी तरीके से कुछ नाम भी रखा है, लेप्टॉन, मेसॉन, बेरियन, इस तरीके के पार्टिकल्स की इन्होंने जो है अभी नाम भी दे दिया है, घोषणा भी कर दिया है कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन भी अति सूक्ष्म पार्टिकल से मिलके बना हुआ है। तो अब ये तो समझने की बात है कि साइंस की जो ये विधि है वो तो किसी एक निश्चित बिंदु पे पहुँचने की नहीं है, क्योंकि आप कितना भी भाग विभाग करें उसके बाद गणितीय भाषा से और भाग विभाग करना बना ही रहता है। तो हो सकता है कि परंपरा में अभी तक हो, आज से 200 साल पहले आप परमाणु की बात करते तो कोई नहीं मानता, फिर परमाणु की बात लोग मानने लगे 100 साल पर, फिर परमाणु को भी लोगों ने इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन में डिवाइड कर दिया, उसको भी लोगों ने मान लिया। अभी प्रचलित मान्यता में आप हम सब लोग जो साइंस विधा से हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पे क्वेश्चन मार्क नहीं करते हैं, क्योंकि ये सामान्य जनमानस में जो है एक्सेप्ट हो गया है। इस आधार पर हम मानते हैं कि ऐसा तो होता ही है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। तो अब हो सकता है कि साइंस विधा में इस लेप्टॉन, मेसॉन और बेरियन को भी वो जो है स्थापित कर दे और आज से 50-100 साल बाद जो है जो हम लोग इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को जो है फंडामेंटल पार्टिकल्स ना मान करके लेप्टॉन, मेसॉन, बेरियन या क्वार्क को हम जो है सबसे सूक्ष्म पार्टिकल कह रहे हो। लेकिन बाबा जी ने जो जो कहा है, जो अध्ययन किया है, उस आधार पर परमाणु अंश के बाद के कोई घटन मतलब उसकी बात नहीं की है और मुझे भी कोई लॉजिकली बनता नहीं है कि क्यों जो है इसको और भाग विभाग करके देखा जाए, क्योंकि मूल रूप में जो बाबा जी ने सहअस्तित्व को पहचाना तो मूल रूप में हर एक इकाई की जो पहचान है वो सहअस्तित्व के आधार पर, एक व्यवस्था के आधार पर कर रहे हैं। तो परमाणु अंश की पहचान करने का कोई मतलब नहीं बनता कि हम परमाणु अंश को क्यों पहचानना चाह रहे हैं। सबसे सूक्ष्म देखेंगे तो परमाणु की ही पहचान है, क्योंकि वही एक व्यवस्था को प्रकट कर पाता है और इससे ऊपर की जो दूसरी व्यवस्था है, अणु है, अणु संरचना है, वही एक व्यवस्था को प्रकट करते हैं। तो बाबा जी ने पूरा का पूरा अध्ययन व्यवस्था का किया है, क्योंकि वो कह ही रहे हैं कि अस्तित्व सहअस्तित्व के रूप में, सहअस्तित्व का मतलब देखेंगे तो व्यवस्था ही है, तो उन्होंने व्यवस्था का ही अध्ययन किया है। जो व्यवस्था में नहीं है उसके अध्ययन की आवश्यकता ही नहीं है। इस आधार पर परमाणु अंश को और भाग विभाग करने की कोई आवश्यकता नहीं बनती। आगे चलते हैं।
एक दूसरे की पहचान को इस बल के प्रमाण के रूप में स्वीकार करने के लिए मानव का होना आवश्यक है। मानव ही प्रवृत्ति कार्य फल, फलन को पहचानने के सहज अधिकार से संपन्न है। तो ये जो बाबा जी कह रहे हैं कि ये जो एक दूसरे को पहचानना जो है, उसका अध्ययन करने के लिए या स्वीकार करने के लिए मानव का होना आवश्यक है, कोई और इसका अध्ययन नहीं करेगा। इसी क्रम में मानव जब एक दूसरे को पहचानते हैं, वह व्यवस्था के रूप में ही अपने को प्रस्तुत करते हैं। बहुत ही सुंदर बात है। यहाँ पर बाबा जी जो है, वो गठनशील परमाणु से गठनपूर्ण परमाणु की तरफ़ चले गए कि जैसे परमाणु अंश जो है व्यवस्था को पहचान रहे हैं और उस ओर प्रवृत्त हैं। हर हर एक छोटी से छोटी इकाई जो है वो व्यवस्था को पहचान करके वो सहअस्तित्व को प्रमाणित करने में लगी हुई है। इस आधार पे यदि हम मनुष्य को भी प्रकृति का एक अंश माने तो मानव भी जो है एक दूसरे को पहचान करके एक व्यवस्था में कैसे सज जाए, इसका होना ही चाहिए। क्योंकि अस्तित्व यदि सहअस्तित्व के रूप में है तो इस आधार पर मानव भी इस प्रकृति का एक अंश हुआ। इस अंश होने के आधार पर मानव भी में भी उस सहअस्तित्व की प्रेरणा है तो इस प्रेरणा के आधार पर मानव भी व्यवस्था में सजना ही चाहता है। अब जहाँ जहाँ इस अर्थ को पहचानने में चूक किए रहते हैं, अव्यवस्था के रूप में कार्य व्यवहार करते हुए समस्या का कारण बनते हैं। अब ये जो बाबा जी कह रहे हैं कि जहाँ जहाँ इस पहचानने में चूक किए, अब मज़ेदार बात यह है कि यदि हम मानव को छोड़ के या फिर हम इस तरीके से कहें कि जो दो तरीके के परमाणु हुए, एक गठनशील और एक गठनपूर्ण परमाणु, तो गठनशील परमाणु जो है उनमें सिर्फ़ पहचानना निर्वाह करना है, उनमें जानना मानना नहीं होता। इस आधार पे वो निश्चित पहचानना निर्वाह करना ही करते हैं, क्योंकि अस्तित्व की बनावट सहअस्तित्व ही है, तो उनमें सहअस्तित्व की ही पहचान है और उसका ही निर्वाह करना है। कोई भी परमाणु अंश या परमाणु जो है, ऐसा नहीं है कि वो उसमें सहअस्तित्व के विपरीत आचरण या उसका निर्वाह करना दिखता हो। लेकिन मानव में कहा जाए तो मानव में जो है, जो गठनपूर्ण परमाणु है, उसमें से पहचानना निर्वाह करना नहीं होता, उसमें जानना मानना के साथ पहचानना निर्वाह करना होता है। और यदि यही तो सारी समस्या का जड़ है कि मनुष्य का जो अभी जानना है, ये सहअस्तित्व को जानना नहीं हुआ, इस आधार पर वो सहअस्तित्व के अनुसार पहचानना निर्वाह करना नहीं कर पा रहा। सहअस्तित्व के अनुसार मतलब व्यवस्था का उसमें पहचान नहीं हुआ है, इस आधार पे वो व्यवस्था को प्रमाणित नहीं कर पा रहा। जो समस्या का कारण है, जो अभी दिख ही रहा है कि समाज में जो व्यवस्था ना होने के कारण ही जो ये सारी समस्याएँ जो है समाज में दिख रही होती हैं, उसका मूल कारण यही है कि मनुष्य में जो है उस व्यवस्था की, उस सहअस्तित्व की पहचान नहीं हो पाई है। इस तरह यह समझ में आता है कि प्रत्येक परमाणु अंश व्यापक में संपृक्त होने के आधार पर एक दूसरे को पहचानने के फलस्वरूप ही व्यवस्था में कार्यरत हैं। व्यवस्था का कार्यरूप निश्चित आचरण ही है। अब वापस बाबा जी जो है फिर गठनशील परमाणु के बारे में बात कर रहे हैं कि जो हर एक परमाणु अंश जो है व्यापक में संपृक्त होने के आधार पे, संपृक्त होने का मतलब जो है डूबा भीगा घिरा रहना। डूबा भीगा घिरा रहने का मतलब हुआ कि ऊर्जा संपन्न रहना, क्रियाशील रहना, नियंत्रित रहना, इस आधार पे ही एक दूसरे को पहचान रहे हैं। देखिए, बहुत ही सुंदर बात जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि बाबा जी ने जो मूल नियम को पहचाना, साइंस जो है वो गणितीय भाषा के नियम को पहचानने की कोशिश कर रहा है, उसमें गुरुत्वाकर्षण के नियम बोलता है या कुलम्स लॉ बोलता है, ऐसे बहुत सारे नियमों की पहचान वो साइंस कर रहा है जिसमें वो गणितीय भाषा को ही मूल में रख रहा है। इसमें वो गणित के मूल में जो सहअस्तित्व की प्रेरणा है, जो सहअस्तित्व मूल नियम के रूप में काम कर रहा है, इसकी पहचान नहीं हो पा रही है। इस कारण ही जो है साइंस का जो सारा अध्ययन है, मुझे वो लग रहा है कि अधूरा है, क्योंकि सहअस्तित्व भी बाबा जी ने उसको कहा है कि सहअस्तित्व ही मूल नियम है, यही हर जगह उद्घाटित हो रहा है। और ये बात ठीक है कि सहअस्तित्व जो है एक फंडामेंटल नियम के रूप में है, लेकिन उस नियम में आप यदि जाएँगे अध्ययन करने तो गणितीय भाषा का भी प्रयोग होता है, लेकिन गणितीय भाषा अपने आप में संपूर्ण नहीं है। तो बाबा जी ने गणितीय भाषा पे बहुत कुछ बात नहीं कही, उन्होंने मूल फंडामेंटल नियम को जो है उसको पकड़ा, उसको ही जो सहअस्तित्व कर रहे हैं। साइंस जो है गणितीय भाषा में ही उलझा हुआ है, उसमें सहअस्तित्व की पहचान नहीं हो पाई, सहअस्तित्व मूल नियम के रूप में इसकी पहचान नहीं हो पाई। इस आधार पे पूरा अस्तित्व एक व्यवस्था है, इसकी पहचान उसमें नहीं हो पाई। इस आधार पे ही मनुष्य को वो पहचान नहीं पा रहा है, और इस आधार पे पहचाना नहीं होने के कारण मनुष्य का एक निश्चित आचरण होगा ऐसा कल्पना में मन, जो है अभी नहीं है कि मनुष्य भी एक निश्चित आचरण कर सकता है या उसमें करने की प्रेरणा है।
आगे बढ़ते हैं। उक्त प्रकार से प्रत्येक परमाणु अंश भी ऊर्जा संपन्न होने के फलस्वरूप एक दूसरे को पहचानना स्वाभाविक होता है। इस पहचानने का प्रयोग प्रयोजन संयुक्त रूप में आचरण करना इसे एक शाश्वत नियम के रूप में समझा गया। अब ये कह रहे हैं कि प्रत्येक परमाणु अंश जो है ऊर्जा संपन्न होने के फलस्वरूप एक दूसरे को पहचानते हैं। ये बात हो चुकी है। इस पहचानने का प्रयोजन संयुक्त रूप में आचरण करना है। अब देखेंगे कि परमाणु अंश का कोई आचरण जो है वो बाबा जी ने नहीं कहा, वो कोई आचरण को व्यक्त नहीं करते हैं, लेकिन दो परमाणु अंश मिलकर के यदि एक परमाणु बनाए वो एक निश्चित आचरण को व्यक्त करते हैं। इसी तरीके से यदि चार परमाणु अंश मिलकर के एक परमाणु बनाए वो एक अलग तरीके के निश्चित आचरण को ही व्यक्त करते हैं। इससे यह भी सूत्र निकलता है कि ऐसे पहचानने के आधार पर ही गठन संगठन होना और गठन संगठन का व्यवस्था के अर्थ में प्रमाणित होना नित्य वर्तमान है। अब ये बोल रहे हैं कि अब वो परमाणु से ही जो है और आगे की बात कर रहे हैं कि ये परमाणु भी जैसे परमाणु अंश ने पहचाना तो वो परमाणु में बन गए, और ऐसे परमाणु भी जो है दूसरे परमाणु के साथ पहचान बना करके इससे बड़ी रचना अणु की करते हैं। ऐसे अणु जो है दूसरे अणु के साथ और भी बड़ी व्यवस्था को बनाते हैं, उसी को ही बाबा जी गठन संगठन के रूप में बोल रहे हैं। तो हर एक छोटी इकाई जैसे परमाणु उससे बड़ी इकाई में सज रहा है, वो इकाई उससे बड़ी इकाई में सज रहा है, और इस जो प्रोसेस को ही बाबा जी ने गठन संगठन कहा है। इस प्रकार व्यापक वस्तु में ही संपूर्ण एक एक वस्तुएँ अविभाज्य होना और इसे सहअस्तित्व के रूप में समझ पाना सुलभ हो गया है। बार बार बाबा जी जो है ये व्यापक वस्तु के जिक्र कर रहे हैं और सहअस्तित्व का जिक्र कर रहे हैं कि व्यापक वस्तु में ही संपूर्ण एक एक वस्तुएँ अविभाज्य होना। अब <clears throat> ये जो बाबा जी व्यापक को एक वस्तु कह रहे हैं बार बार कि ये एक वस्तु है जिसके अंदर ही हर एक वस्तु और दूसरे तरीके की वस्तुएँ हैं। व्यापक को भी बाबा जी ने वस्तु कहा है, वस्तु को वो एक वास्तविकता के रूप में देखते हैं क्योंकि व्यापक भी एक वास्तविकता है। इस व्यापक वस्तु में ही हर एक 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 वस्तु अविभाज्य होना, अविभाज्य इसलिए कह रहे हैं कि किसी भी इकाई को हम इस व्यापक वस्तु से अलग नहीं कर सकते, जहाँ भी ले जाएँगे ये व्यापक वस्तु रहेगा ही। इस आधार पे उसको अविभाज्य होना कह रहे हैं और इसे सहअस्तित्व के रूप में समझ पाना सुलभ हो गया। इस क्रम में सहअस्तित्व नित्य प्रभावित होना हम मानव को स्वीकार होता है।
सहअस्तित्व ही मूल सूत्र और व्यवस्था का आधार हुआ। अब फिर से वही बोल रहे हैं कि जो व्यवस्था का मूल आधार है सहअस्तित्व ही है, जिसको बाबा जी ने कहा भी है कि अस्तित्व ही सहअस्तित्व है। ये अस्तित्व को देखने जाएँ तो ये अस्तित्व जो है सहअस्तित्व के रूप में ही दिखता है, ये कोई अलग अलग जैसा नहीं दिखता है। इस आधार पर एक व्यवस्था है पूरे अस्तित्व में, इतना जो है बाबा जी ने इसको अध्ययन किया है और बार बार इस चीज को वो सुनिश्चित करने की कोशिश कर रहे हैं कि सहअस्तित्व की जो है पहचान हम में हो जाए। हर स्थिति गति के मूल में सहअस्तित्व सुस्पष्ट है। इस प्रकार सहअस्तित्व विविध कार्य उन उनके आचरण का आधार होना स्पष्ट हुआ। हर जगह बाबा जी सहअस्तित्व को ही जो है वो पहचानने का आधार कर रहे हैं कि जो है परमाणु अंश जो है वो परमाणु बनाए, किस लिए? क्योंकि जो है ये सहअस्तित्व ही मूल नियम के रूप में काम कर रहा है। परमाणु अणु क्यों बनाए? यहाँ भी सहअस्तित्व है। अणु उससे बड़ी रचना क्यों बनाए? क्योंकि यहाँ भी सहअस्तित्व काम कर रहा है। हर जगह सहअस्तित्व काम कर रहा है। इस आधार पे ही हर एक छोटी इकाई एक जो है अपने बड़ी से अपने से बड़ी इकाई को पहचान करके एक व्यवस्था में सज रही है। अब आगे वापस जो है सहअस्तित्व जो है मूल नियम को बाबा जी ने बार बार स्थापित करने के बाद वापस जो है अब Parmanu Sanrachna की बात कर रहे हैं। परमाणु में कार्यरत अंशों के संख्या भेद होने से ही आचरण भेद होना पाया जाता है। तो परमाणु में कार्यरत अंशों के संख्या भेद से आचरण भेद, जैसे अभी भी हम लोग जानते हैं अलग अलग तरीके के परमाणु हमने नाम दिए हैं, hydrogen, oxygen, chlorine, fluorine, iron, gold, ये सब इसलिए नाम दिया है क्योंकि ये सारे अलग अलग आचरण व्यक्त करते हैं। जो ये अलग अलग आचरण व्यक्त करते हैं उसमें से हर एक अलग अलग आचरण करने वाले को कुछ नाम दे दिया है। जैसे एक तरीके का जो आचरण व्यक्त करता है उसको हाइड्रोजन, एक दूसरे तरीके का जो आचरण व्यक्त करता है उसको ऑक्सीजन, एक तीसरे तरीके का जो आचरण व्यक्त करता है उसको नाइट्रोजन कहते हैं। तो वो बोल रहे हैं कि इन सब में जो अलग अलग आचरण है, इस अलग अलग आचरण का जो आधार है इस परमाणु में निहित परमाणु अंशों की संख्या के आधार पर है। साइंस भी यहाँ पर ऐसा ही कह रहा है कि जो हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है या फ्लोरीन है या नाइट्रोजन है, इसमें नंबर ऑफ जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन अलग अलग हैं, इस आधार पर इन सब का बिहेवियर अलग अलग दिखता है। ऐसे आचरण भेद के आधार पर ही परमाणु की प्रजाति और प्रजातियों की संख्या का निर्धारण करने का मानव ने प्रयास किया। तो <clears throat> मानव, बाबा जी कह रहे हैं कि मनुष्य ने प्रयास किया ही है कि ऐसे कितने तरीके के परमाणु जो है प्रकृति में हैं जो अलग-अलग तरीके के आचरण व्यक्त कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात है कि हर एक परमाणु का आचरण निश्चित है। जैसे हाइड्रोजन की बात करें तो हर एक हाइड्रोजन परमाणु का आचरण निश्चित है, लेकिन अब ऐसा हाइड्रोजन परमाणु, ऑक्सीजन परमाणु, क्लोरीन परमाणु, सल्फर परमाणु, ऐसे परमाणु कितने तरीके के हैं? तो बाबा जी ने इस पे लिखा है, इस धरती पे 108 प्रजातियों के परमाणु होने का दावा मानव अभी तक कर चुके हैं और प्रजाति के परमाणु को खोज करने की आशा बनाए हुए हैं। तो <clears throat> अब यहाँ पर जिस समय बाबा जी ने ये पुस्तक लिखा है, उस समय जो है 108 तरीके के प्रजाति, एक 108 तरीके के परमाणु की जो है साइंस में घोषणा की हुई थी, लेकिन अभी जो है उसको बढ़ा करके 118 कर दिया गया है कि अभी साइंस ये मानता है कि उसने 118 तरीके के अलग अलग परमाणु की खोज कर ली है। तो यहाँ पर इसको मुझे लगता है क्योंकि बाबा जी ने इस जो अपनी बात नहीं की है, बाबा जी ने जो मनुष्य ने जितना अभी प्रयोग विधि से खोजा है उसकी बात की है कि 108 तरीके के प्रजाति के परमाणु होने का दावा किया है, वो अभी वर्तमान में 118 हो गया है। परमाणु को इस प्रकार समझने पर व्यवस्था केंद्रित मानसिकता में हम मानव स्पष्ट हो जाते हैं। अब ये बाबा जी कह रहे हैं कि यदि हमने परमाणु में इस व्यवस्था को पहचानना है कि परमाणु जो है एक स्वयं में व्यवस्था है और अपने से बड़ी व्यवस्था में वो भागीदार होने के लिए प्रयत्नशील है, तो इस आधार पर बाबा जी कहते हैं कि कल्पना में आता ही है कि हम भी मनुष्य जो है वो व्यवस्था केंद्रित हो जाएँ, क्योंकि हर एक मनुष्य को छोड़ के हर चीज यदि व्यवस्था की ओर ही अग्रसर दिख रहा है तो मनुष्य भी इस प्रकृति का एक अंश है, तो इसमें भी व्यवस्था की कल्पना आती ही है। फलस्वरूप मानव अपने में सहज व्यवस्था को पहचानने को तत्पर होना सहज रहा। इस क्रम में मानवतापूर्ण आचरण को समझना मानव के लिए सहज हो गया। इससे मूल्य चरित्र नैतिकता का संयुक्त अभिव्यक्ति संप्रेषणा प्रकाशन मानव परंपरा में से के लिए व्यवस्था का आधार होना पाया जाता है। अब बाबा जी बात कर रहे हैं कि जो परमाणु में व्यवस्था का आधार तो वो एक सहअस्तित्व है, उस सहअस्तित्व के आधार पर वो एक व्यवस्था को पहचान रहे हैं, उसका निर्वाह कर रहे हैं। मानव में इस व्यवस्था को पहचानने का आधार क्या होगा? तो बाबा जी कह रहे हैं मानव में व्यवस्था को पहचानने का आधार मानवतापूर्ण आचरण ही होगा। जब तक ये बात है कि परमाणु और बाकी सारे चीजों में देखेंगे उनका आचरण निश्चित है, उनके आचरण में कोई विविधता नहीं दिखती। तो लेकिन जब हम मानव की बात करेंगे तो मानव में जो इसका आचरण है उसके जानने मानने के आधार पर जो है उसका निर्वाह करना दिखता है, उसका आचरण दिखता है। तो वो जो एक निश्चित आचरण है और व्यवस्थागत आचरण है उसका आधार जो है मानवतापूर्ण आचरण होगा। मानवतापूर्ण आचरण को ही वो जो कह रहे हैं, मूल्य चरित्र नैतिकता का संयुक्त अभिव्यक्ति संप्रेषणा प्रकाशन मानव परंपरा में से के लिए व्यवस्था का आधार होना पाया जाता है। तो मानवतापूर्ण आचरण को और उन्होंने जो है मूल्य चरित्र नैतिकता के रूप में किया है। इस आधार पे ही जो है मानव व्यवस्था में सज सकता है, ये बाबा जी कह रहे हैं कि मानवीयतापूर्ण आचरण ही जो होगा, जो मनुष्य को एक व्यवस्था में निश्चित आचरण के लिए जो उसमें आधार हो पाएगा। अभी तक यही है कि इस, चूँकि हमने परमाणु में भी व्यवस्था को नहीं पहचाना, साइंस ने उस सहअस्तित्व को नहीं पहचाना है, वो गणितीय भाषा में ही लगा हुआ रहा, उस मूल सहअस्तित्व के जो है उसकी पहचान नहीं होने से अस्तित्व सहअस्तित्व के रूप में है ये पहचान नहीं हो पाना, फिर व्यवस्था का पहचान नहीं हो पाना, इस आधार पे मनुष्य भी एक जो है व्यवस्था की ओर ही अग्रसर हो, इसकी पहचान नहीं हो पाई। इस आधार पे मानवतापूर्ण आचरण की जो है कोई कल्पना ही नहीं हो पाई। लेकिन बाबा जी ने उसको बहुत सुंदर ढंग से उस वहाँ पे सहअस्तित्व को पहचान करके उस सहअस्तित्व को यहाँ मनुष्य में कैसे जो है प्रमाणित हो, इसका आधार जो है मानवतापूर्ण आचरण को रखा। इसी तथ्य बस पशु संसार, वनस्पति संसार और खनिज संसार, ठोस तरल विरल के रूप में जितने भी प्रजाति गणित हैं सभी के मूल में परमाणु ही है तथा जीवन भी परमाणु है। अब बाबा जी ने जो है जितने भी तरीके के बोल रहे हैं कि चार तरीके के जो बहुत तरीके के पशु संसार, वनस्पति संसार, खनिज संसार, ठोस तरल विरल जो भी चीज दिखता है, जो प्रकृति में जो भी चीज दिखाई दे रही है उस सब के मूल में परमाणु ही है। और दूसरी जो बात कर रहे हैं कि जीवन भी एक परमाणु ही है। ये एक जो है महत्वपूर्ण बात जो है ये बाबा जी कह रहे हैं कि जीवन भी अपने स्वरूप में एक परमाणु ही है। हर प्रजाति का परमाणु निश्चित आचरण करता है। ये बाबा जी जो है वो गठनशील परमाणु के बारे में कह रहे हैं कि हर प्रजाति का परमाणु निश्चित आचरण करता है, इसीलिए मानव भी जो जीवन और शरीर का संयुक्त रूप है निश्चित आचरण पूर्वक व्यवस्था में जीना चाहता है। तो बोल रहे हैं बाबा जी कि जितने गठनशील परमाणु है वो सब निश्चित आचरण करते हैं, क्योंकि जीवन भी एक परमाणु है, इसलिए मानव भी जो है उसमें ये निश्चित आचरण पूर्वक व्यवस्था में जीना का प्रवृत्ति है ही।
जी नहीं पा रहा है वो बात अलग है, लेकिन ये जो है उसको एक तरीके से यूनिफॉर्मिटी के हिसाब से बोल रहे हैं कि हर तरीके के गठनशील परमाणु एक जो है निश्चित आचरण कर रहे हैं। इस आधार पे चूँकि जीवन भी एक गठन परमाणु है तो वो भी निश्चित आचरण करना चाहता है। परमाणु संरचना संरचना की महिमा आचरण में ही स्पष्ट होना और आचरण अपने में क्रिया के रूप में होना सहज रहा। अब परमाणु संरचना की महिमा आचरण में ही स्पष्ट होना, ये बोल रहे हैं जैसे हाइड्रोजन परमाणु है तो वो हाइड्रोजन परमाणु के रूप में ही आचरण को स्पष्ट कर पाता है। ऑक्सीजन जो है वो परमाणु के रूप में ही एक निश्चित आचरण को व्यक्त कर पाता है। तो परमाणु संरचना की महिमा ही जो है वो उसके अलग अलग आचरण को व्यक्त कर रहे हैं। इसकी बात कर रहे हैं बाबा जी। परमाणु रचना के संदर्भ में यह भी स्पष्ट होता है कि परमाणु अंश एक दूसरे के सहअस्तित्व में ही प्रमाणित होते हैं। परमाणु अंश एक दूसरे के सहअस्तित्व में ही प्रमाणित होते हैं। ठीक है, असीम अवकाश में अलग रहने वाला परमाणु अंश व्यवस्था रूपी आशय को प्रमाणित किए नहीं रहता है, इसलिए असीम अवकाश में घूर्णन रूप में कार्य करता हुआ दूसरे अंश की तलाश में रहता है। ये अब अच्छी बात बाबा जी कह रहे हैं कि जो व्यापक में जो भी हम जो किसी एक सिंगल परमाणु अंश की बात करें तो एक परमाणु अंश यदि किसी परमाणु के साथ योग में नहीं है और वो अकेला ही किसी व्यापक व्यापक में वो यदि दिख रहा हो तो वो दूसरे परमाणु में समाहित हो जाता है या दूसरे परमाणु अंश के साथ निश्चित परमाणु बना लेता है। तो बोल रहे हैं कि वो एक जो एक सिंगल परमाणु अंश है, वो या तो किसी दूसरे परमाणु अंश के साथ मिल करके एक परमाणु बना लेता है, या पहले से ही जो कोई परमाणु है उस परमाणु में वो परमाणु अंश जो है समा जाता है। इससे यह पता लगता है परमाणु गठन के उपरांत ही व्यवस्था का प्रकाशन, व्यवस्था प्रकाशित होने के क्रम में आचरण का प्रकाशन होता है। परमाणु के गठन के उपरांत ही व्यवस्था का प्रकाशन होता है, उससे पहले कोई व्यवस्था का प्रकाशन नहीं है। परमाणु अंश किसी व्यवस्था का प्रकट नहीं कर रहा होता है। परमाणु ही है जो किसी एक निश्चित व्यवस्था को प्रकट करता है। निश्चित व्यवस्था का मतलब आप यदि परमाणु को देखें तो वो परमाणु अपने व्यवस्था का आचरण का मतलब जो है उसके निरंतरता से है। यदि परमाणु हाइड्रोजन देखें तो वो हाइड्रोजन परमाणु अपने जैसा ही लगातार बना ही रहता है। इस आधार पर कह रहे हैं कि वो एक निश्चित आचरण को व्यक्त कर रहा होता है। यही भौतिक, रासायनिक और जीवन क्रियाकलाप के रूप में स्पष्ट है। अब ये परमाणु में फिर से भौतिक, रासायनिक और जीवन क्रियाकलाप, अब ये गठनशील और गठनपूर्ण दोनों परमाणु की बात कर रहे हैं कि ये जो परमाणु है वो भौतिक, रासायनिक और जीवन क्रियाकलाप के रूप में स्पष्ट है। गठनशील परमाणु भौतिक, रासायनिक क्रियाकलाप कर रहे हैं और गठनपूर्ण परमाणु जीवन क्रियाकलाप कर रहे होते हैं।
परमाणु संरचनाएँ एक से अधिक अंशों पर आधारित रहना स्पष्ट हो चुकी है। यह भी स्पष्ट हो चुकी है कि हर प्रजाति का परमाणु स्वचालित रहता है, इनका आचरण निश्चित होता है। बहुत ही सुंदर बात कह रहे हैं बाबा जी कि परमाणु संरचनाएँ जो हैं वो एक अंश से होता ही नहीं है, एक से अधिक अंश के आधार पर ही किसी परमाणु की बात हम कर सकते हैं। एक अंश का कोई परमाणु नहीं होता, मिनिमम दो चाहिए ही, और वो स्वचालित रहता है। स्वचालित रहने का मतलब जो है उस पर कोई बाहरी दबाव काम नहीं कर रहा होता है कि वो परमाणु, जैसे हाइड्रोजन परमाणु या ऑक्सीजन परमाणु स्वयं में वो हाइड्रोजन या ऑक्सीजन के रूप में बना हुआ है, इसके लिए किसी बाहरी दबाव की आवश्यकता नहीं है, वो स्वयं स्फूर्त विधि से स्वचालित रहता है। हर परमाणु की रचना मध्यांश तथा परिवेशों में कार्यरत अंशों के रूप में समझ में आती है। इसकी बात हम लोग कर ही चुके हैं कि परमाणु में कुछ नाभिक में अंश होते हैं और कुछ परिवेशों में अंश होते हैं। परिवेशों में जितने भी अंश कार्य कर रहे हैं उतने अंश मध्य में होते ही हैं, उससे अधिक होना भी संभावित है। तो बाबा जी कह रहे हैं कि जितने परिवेशों में अंश होते हैं उतने ही अंश मध्य में या उससे ज्यादा हो सकते हैं। साइंस के अकॉर्डिंगली देखें तो साइंस भी ये कह रहा है कि जो परिवेश में जो इलेक्ट्रॉन है, तो जितने भी इलेक्ट्रॉन है एक एटम में, उससे ज्यादा जो है नाभिक में पार्टिकल्स होते ही हैं। जैसे हम लोग हीलियम की ही बात करें तो हीलियम में जो परिवेशीय इलेक्ट्रॉन की बात करें तो वो दो होता है, और नाभिक में जो साइंस ने पहचाना है उसमें जो है चार अंश होते हैं। तो यहाँ मैं ये और कह दूँ, बाबा जी के हिसाब से जो है उन्होंने ये कहा कि परिवेशीय अंश जो है जितने होते हैं उससे नाभिक में उससे ज्यादा होते हैं। साइंस में देखेंगे तो वो और भी जो है बोल रहा है कि उसके डबल या डबल से ज्यादा होते हैं। जितने परिवेशीय अंश होते हैं उसके डबल या डबल से ज्यादा होते हैं। एक और तरीके की बात इसमें बता दूँ मैं, साइंस ने तीन तरीके के पार्टिकल को पहचाना है जिसमें वो परिवेशीय अंश को इलेक्ट्रॉन कह रहा है, और नाभिक में भी दो अलग तरीके के अंशों की पहचान की है उसने, एक को प्रोटॉन और दूसरे को न्यूट्रॉन नाम दे रहा है। तो साइंस के अकॉर्डिंगली जो परिवेश में जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं उतने ही प्रोटॉन नाभिक में होते हैं, और न्यूट्रॉन जो होते हैं वो प्रोटॉन के ही बराबर या उससे ज्यादा भी हो सकते हैं। फिर से साइंस के अकॉर्डिंगली परिवेशीय इलेक्ट्रॉन और नाभिक में पाए जाने वाले प्रोटॉन की संख्या एक है, और नाभिक में ही पाए जाने वाले एक तीसरे तरीके के पार्टिकल जो न्यूट्रॉन है उसकी संख्या इन दोनों के बराबर या इससे ज्यादा रहती है।
परिवेशों का मतलब मध्यांश के सभी ओर चक्कर काटता हुआ अंशों से है। ऐसे परिवेश एक व एक से अधिक होते हैं। तो अब जो है ये बात कर रहे हैं कि जो परिवेशीय अंश है वो मध्यांश के सभी ओर चक्कर काटते हैं, तो क्या अब सारे अंश एक ही चक्कर में काट रहे हैं या ऐसे अलग अलग भी हैं? तो बाबा जी कह रहे हैं ऐसे परिवेश एक या एक से अधिक होते हैं। तो साइंस भी ऐसा कह रहा है कि एक परिवेश नहीं होता, इससे ज़्यादा होता है। इनफैक्ट साइंस में अभी तक जो जितने भी तरीके के परमाणुओं की खोज हुई है उसमें मैक्सिमम सेवन, सात सात परिवेशों तक की खोज की गई है कि पहला परिवेश, दूसरा परिवेश, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवें परिवेश तक जो है वो साइंस ने इसकी परिकल्पना या खोज की हुई है। ये आप चाहें तो किसी भी पीरियोडिक टेबल में देख सकते हैं। ये परिवेश चार से अधिक होने पर घटने और चार से कम होने पर बढ़ने की संभावना सदा सदा बनी रहती है। अब यहाँ पर सुंदर बात जो है बाबा जी ने कह दी कि ये परिवेश चार से अधिक होने पर घटने और चार से कम होने पर बढ़ने की संभावना सदा सदा बनी रहती है। अब ये जो है वो गठन पूर्णता के रिलेटिव में बात कर रहे हैं कि बता रहे हैं कि कोई भी परमाणु जो है मतलब <clears throat> वो एक समय तक जो है उस परमाणु स्वरूप में बना रहता है, लेकिन उस परमाणु में भी अंशों का घटना बढ़ना बना रहता है। तो परमाणु एक अच्छी अवधि तक जो है अपने स्वरूप में बने रहते हैं, लेकिन वो परमाणु अंश भी जो है, परमाणु में भी जो है उनका अंशों का जो है प्रस्थापन विस्थापन होता रहता है। इस आधार पर वो परमाणु एक परमाणु से दूसरे परमाणु में भी कन्वर्ट होते रहते हैं। तो ये जो परमाणु में परिवर्तन जो हो रहा है वो एक जो है संक्रमण क्रिया कहते हैं कि जो वो गठनशील परमाणु गठन पूर्ण परमाणु में संक्रमित हो जाता है, उसके बाद जो है ऐसा कुछ भी उसमें प्रस्थापन विस्थापन क्रिया नहीं दिखती है। और गठन पूर्ण परमाणु की संरचना को देखें तो उसमें नाभिक के चारों तरफ़ चार ही परिवेशीय अंश दिखते हैं। इस आधार पे बाबा जी ने लिखा है कि जो भी जो भी परमाणु होगा, उसमें जितने भी परिवेशीय अंश होंगे, वो इस चार गठन पूर्णता की ओर ही जाएँगे, क्योंकि गठनशील परमाणु का जो फाइनल डेस्टिनेशन कहें या उसमें जो भी कहें परिणाम, जो भी घटना घट रही है, वो परिवर्तन हो रहा है, उसका जो फाइनल है वो गठन पूर्णता ही है, उसके बाद उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। इस आधार पर उन्होंने चार से कम होने पर बढ़ने की संभावना और चार से ज़्यादा होने पर घटने की संभावना लिखी है। ऐसे परमाणु विभिन्न संख्यात्मक स्थितियों में अपने अपने प्रजाति के स्वरूप में विद्यमान रहते हैं। ऐसे परमाणु विभिन्न संख्यात्मक स्थितियों में अपने अपने प्रजाति के स्वरूप में विद्यमान रहते हैं। इन परमाणु में निहित मध्यांशों की संख्या के आधार पर भार निर्भर रहता है। अब बात आती है कि बाबा जी कह रहे हैं कि जो परमाणु का जो भार है वो परमाणु में निहित मध्यांशों की संख्या के आधार पर निश्चित होता है, परिवेशीय अंशों के आधार पर उसका भार निश्चित नहीं होता। इस भार को हम इस आधार पर पहचान सकते हैं। भार का मतलब हुआ, बहुत मज़ेदार चीज़ है कि जैसे एक हाइड्रोजन है, जैसे हम जल की ही बात करें तो जल का जो सबसे छोटा जो अणु है वो H2O कहते हैं, तो उसमें से एक ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन के साथ एक निश्चित व्यवस्था बना के H2O बनाते हैं। उसी तरीके से NH3 की बात करें, अमोनिया की बात करें, जैसा साइंस में जो मैं बोल रहा हूँ, एक नाइट्रोजन तीन हाइड्रोजन के साथ मिल करके NH3 बनाते हैं। तो ये जो परमाणु है, ये नाइट्रोजन और हाइड्रोजन एक दूसरे की पहचान कैसे हो रही है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन की पहचान कैसे हो रही है, तो दो परमाणुओं की जो पहचान होनी है वो उनमें जो मध्यांश में जो नम जो अंशों की संख्या है उसके आधार पे ये एक दूसरे को पहचान रहे हैं। उस पहचानने को ही वो भार कर रहे हैं। एक दूसरे पे जो परमाणु एक दूसरे पे जो आकर्षण बल लगा रहे हैं उसी को ही भार कहते हैं बाबा जी। साइंस भी ऐसा ही कह रहा है कि साइंस में भी देखेंगे तो साइंस भार को पहचानने के लिए मास का कंसेप्ट लाया है। साइंस में भी देखेंगे तो वो ये कह रहा है कि जो नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं उनका मास जो परिवेशीय इलेक्ट्रॉन होते हैं उससे बहुत ज़्यादा होता है।
वो इनफैक्ट ये भी जो भी उनका गणित में मेज़रमेंट है, उसके आधार पर वो बोलते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन का मास है, उसके मास से जो नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, उनका मास 1840 गुना ज़्यादा होता है। तो वहाँ पर और बाबा जी जो है, जो बोल रहे हैं, लगभग एक ही जैसा लग रहा है। इसी स्वरूप में निहित भार बस एक परमाणु दूसरे परमाणु को पहचानते हुए एकत्रित होते हैं, इसे हम अणु कहते हैं। जो मैं अभी बात कर रहा था कि इस संख्या के आधार पर ही वो एक दूसरे के साथ जो है, वो पहचान पा रहे हैं, वो अलग अलग प्रजाति के परमाणु को पहचान करके वो जो अणु बना रहे हैं, उसका आधार मध्यो मध्यांशों में जो संख्या, जो अंशों की संख्या है वही है। इसी पहचान को, इस पहचान के आधार पर जो ही वो अणु बना रहे हैं, उसी को ही बाबा जी भार बंधन और अनुबंधन भी कहते हैं। ऐसे अणु ठोस तरल विरल रूप में पाए जाते हैं। ठोस रचनाएँ धरती जैसे बड़े बड़े रचना के रूप में स्पष्ट हो चुकी है। तरल वस्तु ही रासायनिक संसार की आरंभिक वस्तु मानी जाती है। तो बाबा जी बोल रहे हैं कि जो भी अपना दिखता है, हम लोग बोल ही रहे हैं, ठोस तरल विरल, जो भी हम सूक्ष्म रूप में देखेंगे तो सॉलिड, लिक्विड और गैस इस फॉर्म में दिखते हैं, जितने भी तरीके की बात कहें। और वो बोल रहे हैं कि ठोस रूप में जो है इतनी बड़ी रचना जो एक अपनी धरती है, वो ठोस रूप में इतनी बड़ी रचना तक भी दिखती है। तरल वस्तु ही रासायनिक संसार की आरंभिक वस्तु मानी जाती है। तरल वस्तु जो है, रासायनिक संसार जो है, उसकी आरंभिक वस्तु मानी जाती है। ठोस में, वैसे बाबा जी बता रहे हैं कि ठोस जो है, उसमें जो है रासायनिक जो है, वो आ, संसार का वो उसकी बात नहीं कर रहे हैं। ठोस भी यदि किसी केमिकल रिएक्शन में या किसी में जाएगा तो वो तरल रूप में ही जाकर के रिएक्शन करता है। यह सब यौगिक विधि से घटित होते हैं। इन, इसमें मानव का कोई योगदान नहीं होता, मानव केवल इसको अध्ययन करता है। अध्ययन इसलिए आवश्यक है कि इनके साथ सहज कार्य व्यवस्था को पहचानना संभव हो पाता है। अब बाबा जी कह रहे हैं कि ये सब जो हम लोग अध्ययन कर रहे हैं, ये जो भी यौगिक विधि या जो भी ठोस तरल विरल जो भी प्रकृति का अध्ययन कर रहे हैं, इसका कारण क्या है? क्योंकि हम इसको पहचान करके इसके साथ जो है, जो हमारा क्या दायित्व कर्तव्य है या पहचान निर्वाह करना है, वो हम ठीक ठीक कर सकते हैं। रासायनिक द्रव्य के आधार पर ही पुष्टि तत्व रचना तत्व के योगफल में प्राण कोशाओं का योगफल स्पष्ट होता है। अब रासायनिक द्रव्यों के आधार पर ही पुष्टि तत्व रचना तत्व, अब दो वर्ड लाए हैं, पुष्टि तत्व और रचना तत्व। तो <clears throat> अब जैसे हम परमाणु से अलग हट करके यदि हम प्राण अवस्था की किसी भी इकाई को देखें, पेड़ पौधे, मनुष्य शरीर, जानवरों का शरीर, उसमें से सबसे जो भी कोई छोटी इकाई देखेंगे जो स्वयं में एक व्यवस्था है और निश्चित आचरण कर रहा होता है, उसको जो है बाबा जी कोशिका बोलते हैं, उसी को ही प्राण कोसा बोल रहे हैं। उस प्राण कोसा में ही बता रहे हैं कि रसायन द्रव्य होते हैं, उसी में ही पुष्टि तत्व होते हैं, उसी में ही रचना तत्व होते हैं। पुष्टि तत्व और रचना तत्व जो है, वो रचना तत्व बेसिकली जो है, वो डीएनए को ही कह रहे हैं। ये आगे चल के जो है क्लियर होगा कि ये प्रोटीन और ये जो डीएनए की बात कर रहे हैं, पुष्टि तत्व, रचना तत्व, इसके आधार पर ही जो है ये जो है प्राण कोशाएँ जो है वो एक निश्चित क्रियाकलाप कर रहे होते हैं। भौतिक रासायनिक क्रियाकलाप के मूल में परमाणु और अणु ही क्रियाकलाप करता हुआ पहचानने में आता है, इसकी बात हम लोग कर ही चुके हैं। इस प्रकार अणु अपने स्वरूप में निरंतर व्यवस्था के रूप में ही काम करता है। व्यवस्था के रूप में काम करने का प्रमाण व्यवस्था क्रम में आगे की स्थिति गति स्पष्ट होने से है। तो बहुत ही बढ़िया चीज जो कह रहे हैं, अब ये हम लोग बात कर ही चुके हैं कि भौतिक रासायनिक क्रियाकलाप के मूल में परमाणु है, परमाणु से बड़ी रचना अणु है और ये सब मिलकर के एक व्यवस्था में ही काम कर रहे होते हैं और उससे आगे की स्थिति गति जो है उससे अपने आप ही स्पष्ट होती रहती है। प्रत्येक परमाणु और अणु अपने प्रजाति का एक सीढ़ी होना पाया जाता है। सीढ़ी होने का तात्पर्य उसके यथास्थिति उसकी निरंतरता से ही है। जैसे दो अंश के परमाणु के रूप में एक यथास्थिति है, यही एक सोपान है। तो ये बोल रहे हैं कि हर एक प्रत्येक परमाणु अणु अपने प्रजाति का एक सीढ़ी होना पाया जाता है। जैसे हाइड्रोजन जो है, अपने जो भी देखेंगे तो हाइड्रोजन जो है अपने से बड़ी रचना के लिए एक सीढ़ी पाया जाता है। जैसे हाइड्रोजन मिलकर के H2 बनाते हैं, इसी तरीके से ऑक्सीजन जो है अपने जो है O2 बनाते हैं। इस आधार पर जो है वो बोल रहे हैं कि दो पर, दो अंश मिलकर एक परमाणु बनाते हैं और यथास्थिति है, यही एक सोपान है। इनका निश्चित आचरण होना ही इनका वैभव है। अब बोल रहे हैं कि जो इनका वैभव है ये इनका निश्चित आचरण ही है, क्योंकि ये जो दो परमाणु अंश मिलकर के एक निश्चित आचरण कर पा रहे हैं, इसी आधार पर जो है एक व्यवस्था बनी हुई है। यदि ये निश्चित आचरण नहीं करते तो एक व्यवस्था ही नहीं हो सकती थी। ऐसा निश्चित आचरण होना ही आगे सोपान का आधार होना बन जाता है, बना ही रहता है। तो ये बार बार फिर से वही चीज बोल रहे हैं कि परमाणु अणु बना रहे हैं, अणु उससे बड़ी रचना बना रहे हैं, हर एक जो है एक निश्चित आचरण कर रहा है, तभी इस आधार पर उस छोटी रचना से एक बड़ी रचना बन पा रही है, उससे भी बड़ी रचना बन पा रही है, क्योंकि हर जगह एक निश्चित आचरण बना हुआ है। विभिन्न संख्यात्मक अंशों वाले परमाणु अणुओं का निश्चित आचरण स्थापित हुआ ही रहता है। यही एक अद्भुत स्वयंस्फूर्त व्यवस्था स्वरूप मानव के समक्ष सुस्पष्ट है।
ऐसे भौतिक अणु परमाणु रासायनिक क्रियाकलाप में भागी करता, भागीदारी करता हुआ प्रत्येक स्थिति गति के रूप में अध्ययन गम है। इन सभी अणु परमाणु का सुस्पष्ट प्रयोजन धरती जैसे बड़ी बड़ी रचना के रूप में स्पष्ट होता है। यह इस बात का द्योतक है कि धरती पर रासायनिक क्रिया आरंभ होने के पहले जितने प्रजाति के परमाणु अणु होना आवश्यक है, वह नियति सहज विधि से ही संपन्न हुआ रहता है। अब ये जो आगे की बात कर रहे हैं कि कि धरती पे जो भी इस धरती की बात कर रहे हैं कि ये धरती जो है, इसमें जो भी हम हाँ धरती के आरंभ की बात करें तो धरती में शुरुआत में जो भी है वो पूरी तरीके से वो जो भौतिक परमाणु ही रहे होंगे अलग अलग प्रजाति के परमाणु रहने के उपरांत जो है, उस पदार्थ अवस्था से जो प्राण अवस्था का प्रकटन हुआ, प्राण अवस्था से जीव अवस्था का प्रकटन हुआ, जीव अवस्था से ज्ञान अवस्था का जो प्रकटन हुआ तो उसमें बता रहे हैं कि जो प्राण अवस्था के प्रकटन के लिए जो रासायनिक क्रियाकलाप आरंभ हुआ, वो नियति सहज विधि से ही हुआ। नियति सहज विधि का मतलब कहेंगे कि आप अस्तित्व को यदि पहचानने जाएँ तो अस्तित्व में कहीं पर भी मतलब आप देखेंगे तो क्या हो रहा है, उस होने को यदि पहचानना जाए तो मतलब हरास परम से यदि हम देखें कि सबसे, हरास की सबसे लास्ट जो बात बाबा जी का है, परमाणु अंश, वहाँ से लेकर के जो वो जागृति परम की बात कर रहे हैं तो जहाँ भी कुछ घटित हो रहा होगा अस्तित्व में, इसके बीच में ही कुछ होगा। हरास परम से लेकर के जागृति परम के बीच में ही कुछ घटना घट रही होगी और वो जहाँ भी होगा उससे आगे की ओर वो अग्रसित होगा मतलब वो जागृति कैसे प्रमाणित हो, इस ओर ही जो है वो अग्रसर होगा। उसी को ही जो है बाबा जी नियति सहज विधि बोल रहे हैं। सभी प्रजाति के परमाणु अणु से संपन्न होने के उपरांत ही यौगिक प्रवृत्ति और प्रतिक्रियाएँ, प्रक्रियाएँ संपन्न होती रहती हैं। इस धरती पे इसका गवाही सुस्पष्ट है। उक्त सभी प्रकाशन पदार्थ अवस्था में अणु परमाणु प्रजाति के आधार पर होना, अणु परमाणुओं की प्रजातियाँ परमाणु अंशों के संख्या पर निर्भर रहना सुस्पष्ट है। ये हम लोग बात कर ही चुके हैं। अंशों की संख्या बदलना और बदलने के फलस्वरूप ही परिणाम है। आ, परिणाम की बात कर रहे हैं कि परमाणु में जो परिणाम है वो बेसिकली अंशों की संख्या के बदलने के आधार पर ही है। ऐसे परिणाम निरंतर बने ही रहते हैं, एक तरीके के परमाणु दूसरे तरीके के परमाणु में बदलते ही रहते हैं। तो उसका आधार बोल रहे हैं प्रस्थापन विस्थापन, मतलब परमाणुओं से अंशों के निकलने को प्रस्थापन बोल रहे हैं और ये ऐसे अंश किसी दूसरे परमाणु में समा जाने को हम लोग सॉरी परमाणुओं से अंशों के निकलने को विस्थापन कर रहे हैं और ऐसे परमाणु अंश किसी दूसरे परमाणु में जब ये समा जाते हैं उसको प्रस्थापन कर रहे हैं।
इसी में एक दूसरे के साथ पूरक होने की प्रक्रिया का आशय भी संपन्न हुआ रहता है। किसी भी परमाणु से कुछ अंश विस्थापित होने के पूर्व वह परमाणु आवेशित रहना पाया जाता है। आवेशित होने के फलस्वरूप ही किसी परमाणु से विस्थापित होना संभव हो पाता है। वह अंश किसी परमाणु में समा जाता है। इसी क्रिया का नाम प्रस्थापन है। तो ये बोल रहे हैं कि किसी एक परमाणु से कोई अंश निकल करके दूसरे परमाणु में जो समा रहा है, इसके लिए जिस परमाणु से परमाणु अंश बाहर निकल रहे हैं, उसका आवेशित होना आवश्यक है, क्योंकि कोई भी स्वभाव गति में अपने आप में परिवर्तन नहीं करेगा। तो ये आवेशित स्थिति में होने के आधार पर ही ये परमाणु अंश जो हैं, इस परमाणु से निकल करके दूसरे परमाणु में समा जाते हैं। और ये बोल रहे हैं उसके बाद जो है कि इस इस प्रस्थापन विस्थापन से ही दोनों ही तृप्त होते हैं। तृप्त होने का मतलब जो है, मतलब यहाँ ये कह रहे हैं कि इसका आवेश शांत होता है, जिससे विस्थापित होता है उसका आवेश शांत होता है, वो भी स्वभाव गति में आता है, और जिसमें प्रस्थापित होता है वो भी उत्सवित होकर स्वभाव गति प्रतिष्ठा में आ जाता है। तो दोनों ही अपने स्वभाव गति में आ जाते हैं। स्वभाव गति प्रतिष्ठा में ही हर परमाणु अणु अनुरचनाएँ निश्चित आचरण को संपन्न करता हुआ स्पष्ट होता है। हर एक परमाणु स्वभाव गति में ही निश्चित आचरण करता है। यदि ये परमाणु जो है परमाणु अंश के रूप में हो जाए तो वो कोई एक निश्चित आचरण को व्यक्त नहीं करता है, ये बाबा जी बोल रहे हैं। निश्चित आचरण ही व्यवस्था का प्रमाण है, इस क्रम में विकास का आशय समाहित रहता है। अब मैं एक महत्वपूर्ण बात बोल दूं, बताता हूं। साइंस के अकॉर्डिंग जो ये प्रस्थापन विस्थापन है, साइंस के अकॉर्डिंगली भी जो है ये प्रस्थापन विस्थापन हो रहा होता है कि जैसे साइंस में हम लोग मान लेते हैं आ, एक सिंपल तरीके की जो कल्पना करते हैं, H2O की बात करते हैं, तो यहाँ ये बात आती है, ऐसे कई तरह NH3 हो गया, H2O हो गया। तो अब यहाँ पर जो साइंस बात करता है कि H2O जो बना उसमें एक ऑक्सीजन जो है वो दो हाइड्रोजन के साथ ही क्यों संयोग किया। NH3 है, अमोनिया है, तो एक नाइट्रोजन जो है वो तीन हाइड्रोजन के साथ ही क्यों संयोग किया। मतलब मैं बाबा जी की भाषा में कहूं तो परमाणु से अणु बनने में हो सकता है कि दो परमाणु मिलकर एक अणु बना रहे हो, तीन परमाणु मिलकर के एक अणु बना रहे हो, चार परमाणु मिलकर के एक अणु बना रहे हो, और ऐसे बहुत तर अलग अलग अणु मिलते हैं जहाँ पर अलग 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 नंबर्स के परमाणु पाए जाते हैं। तो इसका आधार जो है, साइंस ने जो है इसको भी पहचानने की कोशिश की है कि ये किस नियम के तहत हो रहा है। तो उसमें भी ये जो है वो एक फंडामेंटल जो मैं कहूँ बहुत हद तक नहीं, लेकिन एक जो है काफी जगह सही होता हुआ दिखता है, वो ऑक्टेट रूल की बात करते हैं कि हर एक परमाणु जो है उसमें जो वो संरचना जो बात करते हैं, यदि साइंस के हिसाब से हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं परमाणु संरचना को, तो नाभिक में प्रोटॉन न्यूट्रॉन है और उसके परिवेश, बहुत सारे परिवेश हो सकते हैं। प्रथम परिवेश में साइंस के हिसाब से जो मैक्सिमम नंबर ऑफ परमाणु अंश हो सकते हैं वो दो हैं। द्वितीय परिवेश में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ परमाणु अंश है वो आठ हो सकते हैं। तृतीय परिवेश में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ परमाणु अंश है वो अठारह हो सकते हैं। चौथे परिवेश में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ परमाणु अंश है बत्तीस हो सकते हैं। ये अद्भुत बात है कि बाबा जी ने जो जीवन परमाणु की संरचना की बात की है, उस जीवन परमाणु की संरचना में यदि आप परिवेशीय अंशों को यदि काउंट करें तो प्रथम परिवेश में दो अंश हैं, द्वितीय परिवेश में आठ अंश हैं, तृतीय में अठारह हैं और चौथे में बत्तीस हैं। तो बाबा जी के जो गठन परमाणु है उसमें भी दो आठ अठारह बत्तीस दिख रहे हैं और साइंस में जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ जो परिवेशीय अंशों की बात कर रहा है, पहले परिवेश में दो हो, सक, हो सकता है, द्वितीय में जो है आठ हो सकता है, तीसरे में अठारह हो सकता है, चौथे में बत्तीस हो सकता है। तो किसी जो भी है, जैसे ऑक्सीजन परमाणु है तो उस ऑक्सीजन परमाणु की बात करें तो साइंस जो ऑक्सीजन परमाणु बोल रहा है कि प्रथम परिवेश में दो परमाणु अंश हैं और दूसरे परिवेश में छह परमाणु अंश हैं। तो साइंस क्या कहता है कि ये जो दूसरे परिवेश में छह है और मैक्सिमम आठ के समाने की जो इसकी क्षमता है, यदि ये छह से आठ हो जाए तो ये अपने स्टेबिलिटी को गेन कर लेता है। स्टेबिलिटी को गेन करने का मतलब जो है ये स्थिर हो जाता है। तो उसी आधार पर जैसे आप ऑक्सीजन किसी के साथ भी, जैसे हाइड्रोजन के साथ बनाता है, दो हाइड्रोजन के साथ, तो हाइड्रोजन के एक अंश और दो हाइड्रोजन के दो अंश लेकर के ऑक्सीजन जो है अपने जो बाहरी परिवेश में छह से आठ अंश कर लेता है। इसको साइंस ऑक्टेट रूल भी कहता है। तो इस आधार पर ये जो ऑक्सीजन है वो H2O बना करके स्टेबिलिटी को गेन कर लेता है। तो जो यहाँ पर बाबा जी जो प्रस्थापन विस्थापन की बात कर रहे हैं वो परमाणु में प्रस्थापन विस्थापन की बात कर रहे हैं, लेकिन साइंस में जो प्रस्थापन विस्थापन की जो बात हो रही है वो परमाणु से अणु बनने के क्रम में, परमाणु से अणु बनने के क्रम में ये प्रस्थापन विस्थापन दिखता है। ये प्रस्थापन विस्थापन के आधार पे ये परमाणु जो है अणु बनाते हैं, ऐसा साइंस जो है बनाता है। हालाँकि उसमें और भी आगे चल के नियम हैं, पहले इतना ही है।
तो अभी तक देखेंगे तो हमने जो पहला चैप्टर जो पढ़ा है उसमें परमाणु का जो संरचना है उसको ही हमने समझने की कोशिश किया है कि ऐसे परमाणु जो हैं, Parmanu Sanrachna का देखेंगे तो वो मूलतः परमाणु अंश से मिलके बना हुआ है। ऐसे परमाणु अंश जो है वो किसी निश्चित व्यवस्था को या निश्चित आचरण को व्यक्त नहीं करते हैं। और जब वो परमाणु अंश जो है मिल करके एक परमाणु बनाते हैं तभी वो एक व्यवस्था को प्रकट करते हैं। और ये जो है उसका आधार क्या है, कितनी संख्या के परमाणु अंश, मतलब कितने तरीके के परमाणु है, ये सब की बात हम लोगों ने की। तो इस तरीके से हम लोगों ने अभी तक जो है वो Parmanu Sanrachna को ही समझा है। इससे आगे का जो चैप्टर है वो विकास क्रम विकास है। पहला Parmanu Sanrachna को हमने समझा, दूसरा जो है परमाणु में विकास क्रम को समझेंगे, तीसरा जो है वो विकास को समझेंगे। तो विकास क्रम और विकास का मतलब क्या है? बाबा जी विकास को कह रहे हैं कि ये गठनशील परमाणु जो है, जब ये गठनपूर्ण परमाणु बन जाता है, इसी को ही बाबा जी विकास कह रहे हैं। फाइनली जो विकास का बाबा जी का मतलब है कि परमाणु गठनशील परमाणु का गठनपूर्ण परमाणु बन जाना ही विकास है। इसके अलावा बाकी जो भी चीजें हैं उसको विकास नहीं कह रहे हैं। हालाँकि उसमें बाबा जी बोल रहे हैं कि रचनाएँ विकास के जैसी लगती हैं, लेकिन वो विकास नहीं होती। तो दूसरे जो है, अब हम लोग विकास क्रम को जो है स्टार्ट कर देते हैं। हालाँकि हमारे पास सात आठ मिनट का ही समय है, देखते हैं उसमें कितना हो पाता है। विकास क्रम में अनेक प्रजातियों के अणु परमाणु अनुरचित रचनाएँ सुस्पष्ट हैं, जैसे धरती एवं अनेक ग्रह गोल अस्तित्व में विद्यमान हैं। ये सभी रचनाएँ ठोस, तरल, विरल के रूप में वर्तमान हैं। इन धरती पे ये तीनों स्थितियाँ सुस्पष्ट हैं। इनमें से तरल वस्तु के रूप में जो पानी है वही सर्वप्रथम यौगिक क्रिया का वैभव है। यौगिक क्रिया का मतलब हुआ जो है साइंस की भाषा में कहें तो केमिकल रिएक्शन की बात कहें, जो हमारे देखेंगे जितने भी तरीके के हम यदि हम पदार्थ अवस्था को छोड़ दें तो प्राण अवस्था और जीव अवस्था, ज्ञान अवस्था का जो वो शरीर है उसके बाद कहें तो वो रासायनिक द्रव्यों से मिलके बना हुआ है। ऐसे रासायनिक द्रव्य जो हैं, इसका सबसे पहला जो रासायनिक द्रव्य की जो पहचान कर रहे हैं, उसका जो आधार कर रहे हैं, वो पानी को ही कह रहे हैं कि सबसे पहला जो है, जो पानी ही है जो उस यौगिक क्रिया का वैभव है। पानी का धरती के संयोग के आधार पर अम्ल और क्षार होना पाया जाता है। तो ये जो एक तरल वस्तु पानी है, उस उस पानी के साथ जो ये धरती का संयोग होता है, इस आधार पे ही जो बाबा जी अम्ल और क्षार की जो है बात बोल रहे हैं कि अम्ल और क्षार जो है, अच्छा कुछ प्रश्न और आए हुए थे, मैं उसको देख नहीं पाया। है वो। हम्म, हाँ string theory may be the right comparison to Babaji session that मतलब है कि विज्ञान के अनुसार व्यवस्था का आधार है, यह शोध का विषय है। आ, मैं देख नहीं पाया था, मैं अब लगता है इसको छोड़ के मैं अब जो है कुछ जो मैसेज आए हुए हैं उसको ही मैं डील कर लेता हूँ कि मलिक भाई साहब ने लिखा है तो इसका मतलब है कि विज्ञान के अनुसार अंशी व्यवस्था का आधार है, ये शोध का विषय है। नहीं, साइंस जो है ऐसा नहीं कर रहा है कि अंशी व्यवस्था का आधार है, उसने व्यवस्था की बात ही नहीं की है। साइंस जो है उसने कोई व्यवस्था को नहीं पहचाना है। साइंस जो है सिर्फ वो उसके संगठन विघटन को पहचान रहा है, उसमें गणितीय नियम को पहचान रहा है, वो किसी व्यवस्था की बात नहीं कर रहा। यदि वो व्यवस्था की बात कर रहा होता तो वो एक दिखता है कि परमाणु को और जो है भाग विभाग करके हमको क्या मिलना है, ऐसा उसकी कल्पना में आता। मान लिया परमाणु को भाग विभाग करके इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का हमने देख लिया, तो उसको और भाग विभाग करने की आवश्यकता नहीं महसूस होती कि उससे कोई व्यवस्था निकल के नहीं आ रही है। तो साइंस को एक तो व्यवस्था समझ में नहीं आया, व्यवस्था समझ में नहीं आने के आधार पर वो मूल तत्व को खोज रहा है, वो व्यवस्था को नहीं समझ रहा, वो मूल तत्व को खोजने के लिए जो है वो भाग विभाग करता जा रहा है। अंश को बाहर निकालने के बाद एक हेमंत भैया है, उन्होंने जो पूछा है, अंश को बाहर निकालने के बाद आचरण अनिश्चित होगा ही। जो अंश का निश्चित आचरण की बात आप कर रहे हैं वह उस पर किया गया प्रयोग का फल है, ना कि उस अंश का आचरण ऐसा बहुत आसानी से समझ में आता है। देखिए, एक बात तो सही है कि हम लोग इतनी आसानी से जो साइंस के जो भी प्रयोग है उसको डिनाई नहीं कर सकते हैं। जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की बात जो है साइंस ने की है, उसका कुछ आधार है, उनका प्रयोग का एक बहुत बड़ा स्ट्रांग आधार है, उसको पूरी तरीके से हम लोग डिनाई नहीं कर सकते। ये बात सही है कि हम बात तो बाबा जी की ही सही मान रहे हैं, लेकिन उसको डिनाई करने का हमारे पास अभी, मेरे पास तो वर्तमान कोई आधार नहीं लगता, क्योंकि वो उनको अलग-अलग अंशों को निकाल करके जब वो उसको स्टडी कर रहे हैं तो वो जो एक जैसा उनका जो आचरण नहीं दिख रहा, इस आधार पर वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन कर रहे हैं। यदि वो देखिए, जब भी उन्होंने इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की पहचान की है तो वो परमाणु से बाहर निकाल के ही किया, परमाणु में रहते हुए उन्होंने अंशों को इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के आधार पर नहीं पहचाना है।
All electron, protons and neutrons are full of basic string of energy which leads to every subatomic particles, but why the size and masses are different according to science? नहीं, ये साइंस ये नहीं कह रहा है कि साइंस जो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का डिफरेंट मास क्यों है, इसका कोई इसका आंसर है। उसने देखा है कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, उसके तीन जो है अलग-अलग जो मास चार्जेस उसको दिखे हैं। अब क्यों है इसका उसके पास कोई जवाब नहीं है। String theory is also that can not be. सामयिक ऊर्जा को थोड़ा डिटेल करें। सामयिक, सामयिक ऊर्जा, अ, साम्य ऊर्जा को थोड़ा डिटेल करें। बहुत कमलेश चौहान जी हैं, उन्होंने जो है साम्य ऊर्जा के बारे में थोड़ा बात कहा है कि साम्य ऊर्जा को डिटेल करें। तो साम्य ऊर्जा की बात करें तो एक बहुत जो बात कहेंगे कि जो मिसिंग हो गया, जो साइंस अभी भी खोजने की बात कर रहा है इस साम्य ऊर्जा को, तो बाबा जी जो ये कह रहे हैं कि ये जो व्यापक भी एक वस्तु है जिसकी पहचान साइंस में नहीं हो पाई है, वो सिर्फ और सिर्फ जो है खाली जगह को वो एक ऊर्जा के रूप में नहीं मानता है। हालाँकि कुछ जो कंसेप्ट है डार्क एनर्जी वो सब का मेरे को नहीं पता, लेकिन बाबा जी जो मूल ये कह रहे हैं कि ये पूरा जो व्यापक वस्तु जो एक वास्तविकता है वो साम्य ऊर्जा के रूप में हर एक को प्राप्त है, और इसी को ही उन्होंने जो है अलग-अलग नाम से दिया कि ये साम्य ऊर्जा जो है इसी ऊर्जा के ही कारण जो है हर एक परमाणु अंश, परमाणु अणु हर में जो है वो क्रियाशीलता है, और वो क्रियाशीलता जो है वो सहअस्तित्व के अर्थ में है कि वो अपने से बड़ी व्यवस्था में एक निश्चित आचरण की ओर ही अग्रसर है। किसी कुछ नहीं देखा था। विपिन बिहारी जी बोल रहे हैं साइंस में भी किसी ने कुछ नहीं देखा है, सब कुछ सिर्फ एजम्पशन ही है। ऐसा नहीं कहेंगे। देखिए बात तो सही है आपकी कि जो है देखने का मतलब जो है आँखों से ही हम मानते हैं, लेकिन साइंस ने आँखों की क्षमता को बढ़ाने के लिए इंस्ट्रूमेंट्स बनाए हैं। उस इंस्ट्रूमेंट्स के आधार पर उन्होंने जो है देखने का कोशिश किया है, तो वो आँखों से तो नहीं देखे हैं, लेकिन आँख के बीच में उन्होंने एक माध्यम बना है इंस्ट्रूमेंट्स को, उससे कुछ तो देखा है। तो ये सिर्फ एजम्पशन है, ऐसा कहना जो है उचित नहीं होगा। क्या सूरज विकास क्रम में है या नहीं, नरेंद्र यादव जी ने जो है पूछा है। देखिए विकास क्रम को समझना होगा कि जो है विकास क्रम क्या है। बाबा जी बार बार बोल रहे हैं कि अस्तित्व में कहीं पर भी देखेंगे तो आपको एक चीज जो दिखेगा, विकास क्रम विकास, जागृति क्रम जागृति, यही दिखेगा। इसके अलावा कहीं और कुछ नहीं दिखता है। आप किसी भी जगह धर, इस धरती पे देखें या कहीं और देखें तो वहाँ पर जो एक निश्चित जो है आपका जो बना हुआ है कि एक अंश से लेकर के एक जागृति परम तक जो है एक निश्चित दिशा बनी हुई है, तो जो भी पूरे पूरे अस्तित्व में जो भी चीज है या तो वो विकास क्रम में है, और यदि वो विकास, अभी हम आगे देखेंगे विकास का मतलब गठन पूर्णता है, तो वो विकास होने के पश्चात वो जागृति क्रम में ही है। इस आधार पर सूरज भी जो है वो विकास क्रम में ही है। श्याम वीर सिंह जी पूछ रहे हैं, क्या सभी अंश एक दिशा में घूर्णन करते हैं, केंद्र और परिवेशीय अंश दोनों? हाँ, साइंस भी जो ये कह रहा है कि सभी अंश जो है वो जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है वो घूर्णन कर रहे होते हैं। अच्छा, हम इस प्रश्न से आगे स्टार्ट करेंगे, हमारा समय जो है अभी हो गया है, तो आगे जो है मैं श्याम वीर जी के प्रश्न से ही स्टार्ट करूँगा और वहीं से आगे प्रश्न को लेते हुए मैं बढ़ूँगा। तो अभी के लिए ही इतना ही रहने देते हैं, क्योंकि एक समय सीमा भी एक निश्चित है, वो समय सीमा हो गया है। तो आपसे जो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कर्म दर्शन के जो परमाणु है, परमाणु की संरचना को हम लोगों ने पहले देखा था कि बाबा जी ने क्या कहा है और साइंस जो है क्या कहना चाह रहा है उसको। अब आगे बढ़ने से पहले जो है हम कुछ प्रश्न ले लेते हैं जो उस दौरान आए हुए थे, मैंने बीच में उसको देखा। तो जो पहला प्रश्न है, प्रदीप राणा जी ने कहा है, यदि जीवन भी परमाणु है तब क्या इसको भी मैथमेटिकली एक्सपेरिमेंट के द्वारा देखा जा सकता है या नहीं? ये जो इनका प्रश्न है, ये ऐसे प्रश्न जो है मैंने बहुत लोगों के मन में देखे हैं और खुद मेरे मन में भी रहा पहले, और बाबा जी से भी जो है कई लोग इस तरीके के प्रश्न पूछते ही थे। देखिए, इसमें तर्क संगत जो जो आंसर लगता है कि जितने भी एक्सपेरिमेंट होते हैं उसमें किसी एक प्रभाव का ही अध्ययन होता है। तो यदि हम दो तरीके के परमाणु की बात करें, एक गठनशील और एक गठनपूर्ण परमाणु, तो जितने भी एक्सपेरिमेंट हैं वो जो भी हम इक्विपमेंट्स बनाएँगे वो किसी प्रभाव का ही अध्ययन करेगा, वो भौतिक रासायनिक प्रभाव का ही अध्ययन हो सकता है।
क्योंकि जो इक्विपमेंट्स बने हुए हैं वो भौतिक रासायनिक परमाणुओं से मिलके ही बने हुए हैं तो उन भौतिक रासायनिक परमाणुओं के ऊपर जो है किसी भौतिक परमा, रासायनिक परमाणु का ही प्रभाव पड़ सकता है, जीवन परमाणु का प्रभाव उस पर नहीं पड़ सकता। तो इस आधार पर जो जीवन परमाणु है, जीवन परमाणु चूँकि भार बंधन और अनुबंधन से मुक्त है, इसलिए हम कोई भी भौतिक रासायनिक परमाणुओं से बनी ऐसी कोई भी एक्सपेरिमेंटल सेटअप को नहीं बना सकते जो इस जीवन परमाणु के साथ किसी भी तरीके का कोई प्रभाव प्रस्तुत करता हो। इसलिए ये जीवन परमाणु जो है, इसको हम किसी भी तरीके से भौतिक रासायनिक विधि से इसके एग्जिस्टेंस का पता नहीं लगा सकते। एक तो आंसर मेरे को यही लगता है। दूसरा जो एक प्रश्न है, बहुत ही सुंदर जो है, व्यापक ऊर्जा स्वरूप कैसे है? ये बहुत ही सुंदर प्रश्न है। इस चीज को बाबा जी ने बहुत फोकस किया कि जो व्यापक वस्तु है वो स्वयं में साम्य ऊर्जा है और सभी को समान रूप से प्राप्त है। यही साम्य ऊर्जा जो है, यही मूल कारण है हर एक परमाणु अंश से लेकर परमाणु में क्रियाशीलता को बनाए रखने का। इसमें मैंने एक जो वीडियो देखा था बाबा जी के साथ, प्रवीण भैया हैं, उनका एक चर्चा था, उसमें वो बाबा जी से ये बार बार पूछ रहे थे कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं कि ये व्यापक वस्तु जो है उसमें रहने के कारण हर एक परमाणु अंश या परमाणु हर एक इकाई ऊर्जित है, आप ऐसा क्यों नहीं कहते कि हर एक इकाई स्वयं में ऊर्जित है? वो परमाणु अंश जो है वो व्यापक में रहने के कारण ऊर्जित नहीं है, वो स्वयं में ऊर्जित है। उनका प्रश्न जो है तर्कसंगत तो लगता ही है। बाबा जी ने भी उसमें मेरे ख्याल से यही कहा था कि हमने ऐसा ही अनुभव किया है कि व्यापक ही साम्य ऊर्जा है और यही साम्य ऊर्जा सबको समान रूप से प्राप्त है, इस आधार पे ही जो है हर एक इकाई जो है ऊर्जित है। क्योंकि आप जितनी भी जगह देखेंगे तो दर्शन में बाबा जी ने हर बार लिखा है व्यापक में संपृक्त होने के आधार पे ही हर एक इकाई जो है ऊर्जित है, क्रियाशील है। तो ये तो जो है लैक तो जो है हुआ ही है, जो एक कहे परंपरा में इसकी पहचान नहीं हो पाई। हालाँकि परंपरा में बहुत लोगों ने जो इसकी बात करते हैं, ब्रह्म की बात, ये सब की बात पुराने परंपरा में, तो वहाँ भी कहीं ना कहीं इसकी ओर कुछ इंगित करना चाह रहे थे, लेकिन वो क्लियर नहीं था। बाबा जी ने इसको पूरा क्लियर कट जो है ये बताया कि यही मूल्य ऊर्जा है, साम ऊर्जा यही है, और इसी ऊर्जा वश हर एक इकाई ऊर्जित है, क्रियाशील है। साइंस इस ऊर्जा को अभी नहीं पहचान पाया है। साइंस जो है अभी जितनी भी तरीके की ऊर्जा को पहचानता है, वो एक तरीके से परस्परता में ही एक अंश दूसरे अंश के साथ परस्परता में आते हैं, तो उस दोनों के जो एक संगठन है उसकी ऊर्जा को ही पहचान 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 पाया है। वो एक अंश जो है अपने आप में ही जो स्वयं ऊर्जित है उसके आधार को वो नहीं पहचान पाया है। तो मेरे हिसाब से ये एक महत्वपूर्ण बात है कि ये जो साम्य ऊर्जा है, व्यापक है, इसका जो है अनुभव करना ही होगा। इसका अभी तक तर्क रूप में इतना ही लगता है कि इसको ऐसा ही तर्क रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है। बाकी ये जो एक महत्वपूर्ण मुद्दा जो है, ये व्यापक ऊर्जा स्वरूप क्या है, कैसे है, इसका अनुभव होना पड़ेगा। ये आत्मा में इसी का ही तो अनुभव होता है, व्यापकता का अनुभव होता है, जहाँ पर वो उस व्यापक को साम्य ऊर्जा के रूप में अनुभव करता है। तीसरा जो है, are different quantum numbers helpful to understand the three different motions and in अंश and formation of an atom. देखिए क्वांटम नंबर जो है ये सब क्वांटम थ्योरी है। एक महत्वपूर्ण बात बताएँ कि साइंस जो है वो कल्पनाशीलता और प्रयोग के आधार पर, कल्पनाशीलता और प्रयोग के आधार पर ही वो किसी एक निष्कर्ष पे पहुँचता है। उसने आँखों से कुछ देखा नहीं है या अभी तक उसने कोई क्लियर कट जगह पे पहुँचा नहीं है। कुछ थ्योरी उसने डेवलप किया, जैसे पहले बोर्स का मॉडल आया एटम का, उसमें उसने बात की कि सेंटर में न्यूट्रॉन प्रोटॉन है और चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर काट रहे हैं। लेकिन इस संरचना के आधार पे भी ऐसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट थे जो एक्सप्लेन नहीं हो रहे थे। उसको एक्सप्लेन करने के लिए एक क्वांटम थ्योरी आई। क्वांटम थ्योरी जो है वो अपने आप में ही एक अलग तरीके का कंसेप्ट है। उस आधार पे उन्होंने कुछ चीजों को एक्सप्लेन करने की कोशिश की जो बोर्स मॉडल से एक्सप्लेन नहीं हो रही थी। लेकिन ये कहें कि इसने ही, इसने भी पूरी तरीके से अच्छे से समझ लिया है, ऐसा नहीं है।
तो अभी हर थ्योरी जो है उसका अपना कुछ कहें कि इंपॉर्टेंस है, जो वो अभी तक की जो भी चीजें एक्सपेरिमेंटल जो ऑब्जर्वेशन है उसको वो जो एक्सप्लेन नहीं हो रही थी उसको वो एक्सप्लेन करता है। बट उसके साथ ड्रॉबैक भी है कि कुछ और भी ऐसी चीजें हैं जिसको वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है। इसलिए साइंस जो है किसी भी तरीके के अभी उसने फिक्स नहीं कर दिया है कि यही फंडामेंटल और यही लास्ट थ्योरी है, उसमें चल ही रहा है उनका शोध कार्य। तीसरा एक और जो प्रश्न है, क्या सभी अंश एक दिशा में घूर्णन करते हैं, केंद्र और परिवेशीय अंश? देखिए, एक तो जो है बाबा जी ने भी कहा है कि एक अंश यदि किसी परमाणु में नहीं है तो वो घूर्णन कार्य करता ही रहता है व्यापक में। साइंस में भी इस बात को कह ही रहा है, कहा ही जा रहा है कि जो भी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है वो घूर्णन कार्य तो करते ही हैं, चाहे वो नाभिक में हो, सेंटर में प्रोटॉन न्यूट्रॉन हो, और या इलेक्ट्रॉन जो चारों ओर चक्कर काट रहे हैं। इलेक्ट्रॉन जो है वो घूर्णन के साथ साथ जो है एक सर्कुलर मोशन भी करता रहता है। तो वो क्या एक ही दिशा में घूर्णन करते हैं? देखिए, यदि कोई भी, यदि इलेक्ट्रॉन जो है यदि एक सर्कल में घूम रहा है तो आप ध्यान से सोचें तो उसमें दो दिशा हमेशा ही बनी रहती है, एक क्लॉकवाइज और दूसरी एंटी क्लॉकवाइज। सो इसलिए इसको जो है साइंस जो है अप स्पिन और डाउन स्पिन के नाम से जानता है, इसलिए दो दिशा हमेशा ही बनी रहती है। दो और जो कमेंट है विपिन भैया का कि साइंस में भी किसी ने कुछ नहीं देखा है, सब कुछ एजम्पशन ही है। देखिए, ऐसा कहना भी बहुत उचित नहीं है कि साइंस में किसी ने भी कुछ नहीं देखा है। यदि हम यहाँ देखने की बात आँखों से कहें तो आँखों से निश्चय ही किसी ने कुछ नहीं देखा है, और क्योंकि आँखों की अपनी एक क्षमता है, वो एक निश्चित जो कहे कि साइज के चीजों को ही देख सकता है, उससे कम साइज की चीजों को नहीं देख सकता है। लेकिन उसने ऐसे अपनी आँखों की क्षमता को बढ़ाने की कोशिश की है, बहुत सारे जो है इक्विपमेंट्स बनाए हैं जिससे वो अपनी आँखों से जो नहीं दिखता है उसको वो देख पा रहा है। तो सब एजम्पशन ही है, ऐसा कहना नहीं है कि उसमें कुछ चीजें तो जो है उन्होंने समझा ही है। आ, ये कहना जो है बहुत उचित कि कुछ भी समझ में नहीं आया है, क्योंकि कुछ भी समझ में नहीं आता तो आप हम सब लोग जो हैं जो ये देख रहे हैं पंखा चल रहा है या हम एक दूसरे से बातचीत कर पा रहे हैं, तो ये सब कहीं ना कहीं किसी रूप में कुछ हद तक तो समझा है, चाहे वो गणितीय भाषा ही क्यों ना हो, उस गणितीय भाषा को समझ करके उसको अपने प्रयोग में लाया ही है।
यही चीज रवि प्रकाश सिन्हा जी भी बोल रहे हैं कि modern science modern science is hypothesis only lacking evidence. देखिए, एविडेंस का लैकिंग नहीं है। मैं यहाँ से बैठ करके आप सब लोगों को अपनी बात सुना पा रहा हूँ, ये बहुत बड़ा एविडेंस है कि कुछ चीजों को तो हमने समझा, ये तरंग है, ये जो भी है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, ये तो मैंने देख जो है साइंस ने समझा ही कि जैसे मैं जो बोल रहा हूँ, जो ये ध्वनि तरंग है, ये ध्वनि तरंग जो है ये इस मोबाइल के माध्यम से एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में कन्वर्ट हो करके आप तक वो इतनी जल्दी पहुँच जा रहा है, तो ये इसका एविडेंस है। इसके साथ साथ आप ये कह सकते हैं, जैसे देखेंगे कि सैटेलाइट जो है उसने लॉन्च किया हुआ ही है और ये सब जो है किसी न किसी गणितीय भाषा को समझ करके ही किया गया है, इसलिए एविडेंस नहीं है ऐसा कहना गलत होगा। देखिए, मतलब हम पूरी तरीके से डिनाई नहीं करते हैं, लोग जो है ट्रस्ट कर रहे हैं उसका कुछ तो रीजन है कि कहीं ना कहीं वो कुछ तो प्रयोग करके दिखा पा रहे हैं कि उसने कुछ तो समझा है, संपूर्णता में नहीं समझा है, लेकिन जो भी गणितीय भाषा को जितना कुछ भी समझा है उसको साथ वो प्रयोग करके तो दिखा ही पा रहे हैं। एक और प्रश्न जो है फ्यूजन और फ्यूजन को लेकर के किन्हीं भैया ने पूछा है, तो फ्यूजन और फ्यूजन को जो साइंस जो समझता है, जैसे अनेक प्रजाति के परमाणुओं की होने की बात बाबा जी ने भी की है और साइंस भी कर रहा है, तो ये सारे प्रजाति के जो परमाणु हैं जितने साइंस ने स्टडी किया है उसमें स्टेबिलिटी को लेकर के उसने कुछ ऑब्जर्वेशन किया है कि हर एक परमाणु जो है उसकी स्टेबिलिटी समान रूप से नहीं होती है। तो जैसा उसने ऑब्जर्व किया कि सबसे ज्यादा जो स्टेबल परमाणु है वो आयरन है, उससे जो छोटे परमाणु है संख्या के रूप में, परमाणु अंश की संख्या के रूप में, वो उससे कम स्टेबल है और उससे आयरन से जो ज्यादा नंबर के परमाणु अंश के परमाणु है वो भी अनस्टेबल है। इस आधार पे साइंस ये कल्पना करता है कि हर चीज स्टेबिलिटी की ओर जानी चाहती है, तो जो छोटे परमाणु हैं वो स्टेबिलिटी गेन करने के लिए यदि वो आयरन की तरफ जाना चाहे तो वो क्या करेंगे, ऐसे दो छोटे परमाणु मिल करके उससे बड़े परमाणु बना लेंगे। जैसे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलके हीलियम बना लेते हैं। तो इसी क्रिया को उन्होंने फ्यूजन नाम दिया है और इस क्रिया में बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा जो है वो निकलती है।
इसको जैसे बोलते भी हैं कि जो सूरज में हो रहा है, सूरज में यही घटना घट रही है, फ्यूजन ही हो रहा है। उस फ्यूजन के कारण ही जो है सूरज से इतनी ज़्यादा ऊर्जा निकल रही है। फ्यूजन जो है उसके विपरीत जो है, जो भारी परमाणु है वो भी जो है उनकी स्टेबिलिटी भी कम होती है, तो वो स्टेबिलिटी गेन करने के लिए छोटे परमाणुओं में टूटते हैं। जैसे यूरेनियम है वो भी टूटता है, और वो इसका कारण वो बताते हैं कि इससे जो है वो जो पूर्व परमाणु है उससे ज़्यादा वो स्टेबल हो पाते हैं। इस प्रोसेस में भी बड़ी मात्रा में ऊर्जा निकलती है। इनफैक्ट देखेंगे कि जो एटम बम है, एटम बम का पूरा कंसेप्ट जो है वो फ्यूजन के आधार पे ही है, और इसको लेकर के काफी विध्वंस हुआ भी है। हालाँकि <clears throat> इतना ही है। अब आगे हम लोग बढ़ने से पहले एक बार समराइज कर लेते हैं कि परमाणु संरचना को लेकर जो हम लोगों ने बात की है। तो पहले मैं बाबा जी के अनुसार, बाबा जी ने जो सबसे पहले परमाणु संरचना को समझने से पहले वो सहअस्तित्व की बात करते हैं, हर जगह के अस्तित्व सहअस्तित्व के रूप में है, और इस आधार पे हर एक इकाई जो है दूसरे के साथ सहअस्तित्व को पहचान करके ही निर्वाह कर रही है। इस आधार पर बाबा जी ने जो ये कहा कि हर एक परमाणु अंश जो है वो उसमें भी सहअस्तित्व की प्रेरणा है, और इस प्रेरणावश ही वो अंश जो है, एक परमाणु अंश जो है वो किसी दूसरे परमाणु अंश के साथ मिल करके परमाणु बना लेता है, जो एक निश्चित आचरण व्यक्त करता है। अब यहाँ पर यह बात आती है कि भाई परमाणु अंश का निश्चित आचरण नहीं है, लेकिन परमाणु एक निश्चित आचरण को व्यक्त करते हैं। अब ऐसा नहीं हुआ कि परमाणु अंश मिलके परमाणु बना लिए तो वो वहीं पर चुपचाप बैठे हुए हैं कि परमाणु बन गया, हो गया, तृप्त हो गया। नहीं, ये परमाणु जो है ये इससे बड़ी व्यवस्था में भागीदारी के लिए अपना जो है प्रयत्नशील हैं ही। परमाणु जो है वो अणु बना रहे हैं और अणु जो है उससे बड़ी रचना बना रही है। इस बड़ी रचना को देखते हुए आगे देखेंगे तो ये धरती जो है इतनी बड़ी रचना के रूप में दिख ही रही है। तो उस अर्थ में जो भी चीजें यहाँ पर हो रही हैं, मतलब देखेंगे तो वो एक एक छोटी व्यवस्था है, वो स्वयं में परमाणु सबसे छोटी व्यवस्था, ऐसा कह सकते हैं कि सबसे छोटी व्यवस्था परमाणु है, लेकिन वो व्यवस्था वो आइसोलेटेड व्यवस्था नहीं है, वो संपूर्णता के अर्थ में उससे बड़ी व्यवस्था के लिए ही भागीदार है। तो इस अर्थ में हर एक इकाई जो है अपने एक में एक व्यवस्था हो है और वो उससे बड़ी व्यवस्था के लिए भागीदार है।
तो इस अर्थ में बाबा जी ने जो है परमाणु को समझा और इस अर्थ पे यह भी निष्कर्ष निकाला कि जीवन भी एक परमाणु है और गठनपूर्ण परमाणु है। तो जिस अर्थ में हर एक गठनशील परमाणु जो है वो व्यवस्था को पहचान करके व्यवस्था में होने के लिए प्रयत्नशील है, तो गठनपूर्ण परमाणु भी उसमें भी ऐसा निकलता है तर्कसंगत कि इसमें भी व्यवस्था को पहचान करके किसी एक व्यवस्था में होने की प्रवृत्ति होगी ही, और वो दिखता भी है। जैसे पूरे मानव जाति को देखें तो वो अभी जितना भी इस धरती पे आना हुआ उसमें से आप देखिए जो भी उन्होंने प्रयोग किया उससे कोई व्यवस्था प्रमाणित नहीं हो पाई है। इसलिए जो है प्रयोग चल ही रहे, अलग तरीके से प्रयोग पहले हुआ, अभी भी प्रयोग हो रहा है। और ये जब तक इस धरती पे ये व्यवस्था प्रमाणित नहीं हो जाती है, मानवीय व्यवस्था, ये मानव का प्रयास चलता ही रहेगा। इसी प्रयास वश ही जो है आप ये कह सकते हैं इस दर्शन का भी जो आ, इस धरती पे आना हुआ बाबा जी के माध्यम से, वो भी मैं मानता हूँ कि इसी अर्थ में ही रहा, क्योंकि ये अस्तित्व ही सहअस्तित्व के रूप में है, तो ये व्यवस्था प्रमाणित होना ही चाह रहा है। मानव भी एक व्यवस्था में जीना ही चाह रहा है, व्यवस्था का स्वरूप पता नहीं चल रहा, क्योंकि आज तक कोई भी इस तरीके से दर्शन ने जो भी है इस मानवीय व्यवस्था की बात नहीं की या जो भी है, तो बाबा जी ने बहुत सुंदर ढंग से जो है उस गठनशील परमाणु में जो सहअस्तित्व को स्थापित करके उसको जो अध्ययन किया, उसके साथ ही जो है गठनपूर्ण परमाणु में भी उस व्यवस्था की बात कर रहे हैं। लेकिन जो यहाँ पर दिक्कत ये भी कह रहे हैं कि गठनशील परमाणु जो है उसमें से पहचानना निर्वाह करना है, इस आधार पर वो सहअस्तित्व को प्रमाणित करेंगे ही, वो कर ही रहे हैं, कोई भी परमाणु। हाँ जी, थोड़ा सा कनेक्शन लॉस हो गया था। तो <clears throat> मैं जो बात कर रहा था कि गठनशील परमाणु जो है वो व्यवस्था को प्रमाणित कर ही रहे हैं, सहअस्तित्व को प्रमाणित कर ही रहे हैं। जो गठनपूर्ण परमाणु है उसमें सिर्फ पहचाना निर्वाह करना नहीं है, उसमें जानना मानना के आधार पे पहचानना निर्वाह करना है। इस अर्थ में यदि मनुष्य का जानना मानना ठीक नहीं होगा तो वो पहचानना निर्वाह करना भी ठीक नहीं होगा। सो एक बड़ी बात है कि इस सहअस्तित्व की पहचान, ये इस सहअस्तित्व का हम लोगों में अनुभव होना, इसका आ, हमारे में ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि इस ज्ञान के हुए बिना हमारे में सहअस्तित्व के आधार पर पहचाना निर्वाह करना नहीं हो पाएगा। जो वर्तमान में दिख भी रहा है कि जो मानवीय व्यवस्था नहीं दिख रही है, जो मनुष्य का निश्चित आचरण नहीं दिख रहा है, उसका मूल कारण है कि इस सहअस्तित्व की पहचान नहीं हो पाई है।
इसी के विपरीत जो ये साइंस को देखें तो साइंस ने जो परमाणु को समझने की कोशिश की, उसके मूल में उसकी कुछ जिज्ञासा रही, वो मूल में किसी व्यवस्था के अर्थ में उसने परमाणु को पहचाना या उसके संरचना को पहचानने की कोशिश की, ऐसा नहीं है। जैसे मूल में यही रहा कि भाई उसकी जिज्ञासा है, वो अति सूक्ष्म इकाई को पहचानने की कोशिश किया और उस तरफ़ वो कुछ लोगों ने कोशिश किया, उसकी कोशिश को और बाकी लोगों ने बढ़ाया। तो साइंस जो है वो किसी व्यवस्थागत मानसिकता से उस ओर नहीं गया तो उसने जो है जो भी पहचाना, जितना भी पहचाना, उसमें एक जो बड़ी भूल हो गई, या जो मुझे लगता है कि ये एक जो एक कहें कि एक बहुत बड़ा नियम के रूप में जो काम कर रहा है पूरे अस्तित्व में, सहअस्तित्व ही जो मूल नियम है, इसकी पहचान नहीं हो पाई, तो वो एक जगह पे जो है थोड़ा सा मामला गड़बड़ा गया। बाकी उसने जो है जो भी गणितीय भाषा को पहचाना, उसमें काफी कुछ हद तक सफलता पाया भी है। गणितीय भाषा को जो भी है उसमें क्या संरचना है, किस आधार पे है, उसके नियम किस आधार पे है, इस सबको पहचानने की कोशिश किया ही, लेकिन यही है कि वो पूरा नहीं पड़ा। और जिस आधार पर जो गठनशील परमाणु में एक व्यवस्था को नहीं पहचानने का ही कारण रहा कि उस ओर मनुष्य का ध्यान भी नहीं गया कि वो भी एक प्रकृति का अंश है, तो उसे भी एक व्यवस्था में होना चाहिए। तो बाबा जी के माध्यम से ये हुआ है तो एक अच्छी बात है, इसको हमारे को स्वीकार करना चाहिए। साइंस का भी ध्यान जाएगा किसी और, तो वो भी इस ओर ध्यान देगा ही और कार्य करेगा ही। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। जो दूसरा चैप्टर है विकास क्रम विकास, पहले इसको हम।